ठीक है, करें शुरू। तो हम पहुँच गए थे कहाँ तक? इकोसिस्टम तक पहुँच गए थे कि इकोसिस्टम क्या होता है, सही है, इकोसिस्टम इकोलॉजी क्या है। तो इकोसिस्टम क्या था? बायोटिक और एबायोटिक घटकों के आपसी अंतर्क्रिया से जो एक सिस्टम बन जाता है उसे हम क्या बोलते हैं? इकोसिस्टम। सही है। तो इसमें देखो यहाँ से हमने शुरू किया था। देखो सबसे पहले देखो इंडिविजुअल है, तो एक जीव है देखो यहाँ, तो इसका इस पर्यावरण के साथ अध्ययन क्या कराएगा? Individual ecology. इससे ऊपर का स्केल देखो पॉपुलेशन है, देखो ये पूरे की पूरी क्या है? पॉपुलेशन है, एक ही तरह की प्रजाति के जीव है, तो इसे क्या बोलेंगे? पॉपुलेशन इकोलॉजी। मतलब प्रजाति को, स्पीसीज को क्या कहा जाता है? पॉपुलेशन। इससे ऊपर का स्केल क्या आया था? कम्युनिटी का, जिसमें बहुत सारी स्पीसीज आ जाएँगी उस क्षेत्र की। देखो सारी स्पीसीज, देखो ये एक दो तीन चार पांच, सभी स्पीसीज को हमने क्या किया? शामिल किया, उनके इंटरेक्शंस को देखा, तब हम क्या बोलते हैं? Community ecology. इससे ऊपर का स्केल कौन सा आया? Ecosystem ecology. हम अब क्या करते हैं? बायोटिक के साथ एबायोटिक फैक्टर्स को भी देखने लगते हैं, उनके इंटरेक्शन को भी लेने लगते हैं, तो क्या आएगा? इकोसिस्टम। और फिर हम पहुँच गए थे किस पर? बायोम्स पर। कई सारे इकोसिस्टम जब मिलकर क्या करेंगे, एक बड़े सारे इकोसिस्टम का निर्माण करेंगे, तो उसे बायोम कहा जाता है। देखो ये रहा। तो इसमें क्या होगा, एक बड़े ज्योग्राफिकल एरिया में जहाँ पर क्लाइमेटिक कंडीशन लगभग क्या है, समान है, वहाँ पर कई सारे इकोसिस्टम बनते हैं, लेकिन लगभग एक समान होते हैं। प्रजातीय विभिन्नता मिलेगी क्योंकि इकोसिस्टम जो है वो लोकल स्केल पे काम करता है, स्थानीय फैक्टर उसको प्रभावित करते हैं। लेकिन जनरलाइज फॉर्म में क्या होगा, बहुत सारे इकोसिस्टम होंगे जो लगभग एक जैसे दिखाई देंगे, तो वो क्या होगा, इनके मिलने से क्या बन जाएगा, बायोम, और सभी बायोम मिलने से क्या बनेगा, बायोस्फीयर। तो इस तरह से इकोलॉजी के हमने लेवल्स देखे थे। इसको इस डायग्राम से भी हम देख सकते हैं। देखो ये वाला, इससे देख लेते हैं। देखो इसमें देखो सबसे पहले क्या है, देखो पॉपुले इंडिविजुअल, फिर देखो ये पॉपुलेशन, ये फिश है, इसी की प्रजाति है, देखो एक ही प्रजाति। फिर हम किस पे आए, कम्युनिटी में। तो देखो यहाँ पर कई सारी हैं, देखो ये येलो कलर की फिश, ऑरेंज कलर की फिश होगी, ये यहाँ पर देखो सब कुछ दिख रहा है। तो कितनी सारी यहाँ पर स्पीसीज है, एक दो तीन चार पाँच स्पीसीज हैं। देखो तो क्या बोलेंगे इसे, कम्युनिटी। कैसे ये एक दूसरे से इंटरेक्शन कर रही हैं, एक दूसरे को कैसे प्रभावित कर रही हैं, है ना। आपने सुना होगा फूड चेन, फूड वेब, तो ये सब एक दूसरे से क्या होंगी, खाद्य श्रृंखला से जुड़ी होंगी, खाद्य जाल के माध्यम से जुड़ी होंगी। कोई किसी को फूड रिसोर्स अवेलेबल करा रहा है, कोई किसी का शिकार कर रहा है, जिससे उसकी पॉपुलेशन कंट्रोल में हो रही है, है ना। तो आपस में ये सब लोग क्या है, जुड़े हुए रहते हैं। तो यहाँ पर कम्युनिटी आ गया। फिर हमने देखो इकोसिस्टम लिया, तो देखो पहली बार ये दिख रहा है स्टोन टाइप का आपको नजर आ रहा है, ये कैसा फैक्टर है, एबायोटिक फैक्टर है। कैसा है, देखो यहाँ पर ये भी बायोटिक था, ये भी बायोटिक था, ये भी बायोटिक था। पहली बार बायोटिक के साथ हमने किसको लिया, एबायोटिक।
तो बायोटिक और एबायोटिक के इंटरेक्शन से क्या बन गया? इकोसिस्टम बन गया। फिर हम आए देखो कई सारे देखो इकोसिस्टम यहाँ पर, ये एक्वेटिक इकोसिस्टम है, देखो ये पूरा का पूरा क्या बन गया? बायोम, एक्वेटिक बायोम, जलीय बायोम। तो इसमें देखो एक ये छोटा सा इकोसिस्टम, ये एक छोटा सा इकोसिस्टम, ये सभी मिलकर क्या करेंगे? बायोम का निर्माण कर देंगे। फिर इससे आगे क्या आएगा? पूरा का पूरा बायोस्फीयर। सभी तरह के इकोसिस्टम जब मिलकर या बायोम मिलकर किसका निर्माण करते हैं? बायोस्फीयर। बायोस्फीयर जहां जहां जीवन है वहां वहां क्या क्या रहता है वो? बायोस्फीयर। डन है। तो ये इस तरह का मसला था। ये एक इकोसिस्टम का हमारा और डायग्राम था जो मैंने कल आपको बना के दिखाया था। देखो ये पूरा का पूरा लाइन के इस साइड एबायोटिक कंपोनेंट है। क्या है? एबायोटिक। देखो सनरेज आ रही है जिसे हम बोलते हैं इंसोलेशन, क्लाइमेटोलॉजी में पढ़ते हैं ना insolation, incoming solar radiation, short wave के रूप में आया। ठीक है, यहां से देखो ये क्या है तुम्हारा, ये न्यूट्रिएंट्स आएंगे सॉइल से। क्या आएंगे? सॉइल से न्यूट्रिएंट्स आएंगे। इसके अलावा क्या आएंगी? गैसेज आएंगी, वाटर आएंगे, ये सारे के सारे क्या है, ये प्लांट को मिलेगा। तो प्लांट ने क्या किया, सनरेज को लिया, इधर से न्यूट्रिएंट्स लिया, और फिर इसने क्या किया, फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस से अपने फूड का निर्माण किया। तो जैसे ये यहां पहुंचे तो हम कौन से कंपोनेंट में आ गए? बायोटिक कंपोनेंट में। देखो ये रहा बायोटिक, तो ये एबायोटिक, और एबायोटिक से हम किसमें आ गए? बायोटिक। तो इन्होंने बहुत सारे इनपुट किसे दिए? इस बायोटिक को। फिर इस बायोटिक को आगे हर्बीवोरस ने खाया, उनको आगे कॉर्निवोरस ने खाया, इन सब की डेथ हुई। तो यहां पर देखो ये क्या लिखा है, फंगस एंड बैक्टीरिया। इन्होंने इसको क्या कर दिया, उनके मरने के बाद डिकम्पोज कर दिया, और वापस से ये वापस क्या हो गए, सारे के सारे जो इसके घटक थे ये टूटने के बाद वापस से एबायोटिक में कन्वर्ट हो गए। तो देखो एबायोटिक से इनपुट मिला बायोटिक को, और बायोटिक से वापस से किसमें चला गया, एबायोटिक में। तो दोनों क्या कर रहे हैं, एक दूसरे के साथ इंटरेक्शन कर रहे हैं, और इससे जो निर्मित सिस्टम है वो क्या कहलाएगा, इको सिस्टम। है ना। ये इन्वायरमेंट की क्या है, स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट है जो काम कर रही है और संरचनात्मक यूनिट है, है ना। डन है। तो ये आपको देखना है पूरा का पूरा। अभी आगे हम इकोसिस्टम देखेंगे जिसमें सारा इसको देखना होगा हमें। डन है, इसको बनाने की जरूरत नहीं है, इकोसिस्टम में बना लेंगे। ठीक है, इसके बाद देखो तो हम लिख ले पहले इसको, इस वाले पार्ट को लिख लेते हैं फिर आगे। हाँ सॉरी, एक चीज और, इसमें से एक क्वेश्चन था जो हमें देखना था, ये क्वेश्चन आप बताना मुझे, ये वाला देखो, इसमें क्या लिखा देखो, which one of the following is the best description of the term ecosystem। 2015 में ये क्वेश्चन आया है। क्या कह रहा है, इनमें से इकोसिस्टम की बेस्ट डेफिनेशन कौन सी है, सबसे सही डेफिनेशन। इट मींस क्या, लगभग सभी आसपास होंगी। तो पहला देखो, एक कम्युनिटी ऑफ ऑर्गेनिज्म, मतलब जीवों का समुदाय, इंटरेक्टिंग विद वन अनदर, मतलब एक दूसरे के साथ जो इंटरेक्ट कर रहा है, सही है। दूसरा देखो, That part of the earth which is inhabited by living organism, पृथ्वी का वो भाग जहाँ पर जीवित प्राणी रहते हैं, ठीक है। तीसरा, एक कम्युनिटी ऑफ ऑर्गेनिज्म, जीवों का समुदाय, together with the environment in which they live, जीवों का समुदाय उनके साथ एनवायरमेंट जिसके साथ वो रहते हैं, है ना, जिसमें वो रहते हैं। और चौथा देखो, the flora and fauna of a geographical area, किसी क्षेत्र में जितने भी जीव जंतु पाए जाते हैं। अब इनमें से सही डेफिनेशन कौन सी है? देखो अब इसको कौन सी होगी बताओ। सी वाला, मैंने क्या बोला था, कम्युनिटी से क्वेश्चन पूछा है उसने, उसने बायोटिक एबायोटिक ने, हमने क्या पढ़ा था कि बायोटिक और एबायोटिक के इंटरेक्शन से जो सिस्टम बनता है उसे क्या बोलते हैं, इकोसिस्टम। सभी को ये याद रहता है, जैविक और अजैविक घटकों की आपसी अंतरक्रिया से निर्मित तंत्र क्या कहलाता है, इकोसिस्टम। देखो उसने क्या पूछा, देखो पहला क्यों नहीं होगा, एक community of organism interacting with one another, समुदाय जो आपस में इंटरेक्ट कर रहे हैं जिसके जीव, तो ये तो कम्युनिटी में चला गया। That part of the earth which is inhabited by living organism, जहाँ जीवित जीव रहते हैं सिर्फ, तो हमने तो ये भी नहीं पढ़ा, इसमें एबायोटिक फैक्टर नहीं है, इसमें क्या नहीं है, अजैविक घटक नहीं है। तीसरे में देखो कम्युनिटी ऑफ ऑर्गेनिज्म, मतलब क्या हो गया, जैविक घटक आ गया, समुदाय, together with the environment in which they live, और उसके एनवायरमेंट में जिसमें अजैविक घटक आ जाएगा, तो थर्ड वन होगा। तो यूपीएससी क्या करता है, उन्हीं चीजों को थोड़ा घुमा के क्वेश्चन पूछ लेता है। डन है, तो इसका तीसरा हो जाएगा। ये अभी आज आ जाएगा, Prosopis juliflora often mentioned in the news, कि ये है क्या, तो ये क्या है, इन्वेजिव एलियन स्पीसीज या IAS है, तो ये इससे क्वेश्चन आएगा। इससे आगे वाला भी देखो एक क्वेश्चन है, इसी तरह के क्वेश्चन है, ये रहा, ये भी आज आ जाएगा। Which one of the following have species that can establish a symbiotic relationship with other organism, मतलब सहोपकारिता संबंध या सहजीवी संबंध बनाने वाले इनमें से कौन कौन से हैं, ठीक है। तो ये तीनों भी अभी आगे आ जाएगा आज वाले पेपर में, इसको करके देखेंगे, लास्ट में सॉल्व करेंगे, ठीक है। इसके बाद वाला देखो, ये भी आज वाले आज वाले टॉपिक में आएगा। इसके बाद वाला ये रहा, ये फूड चेन वाला, ये आज नहीं आएगा, ये कल आएँगे। तो आज दो क्वेश्चन वो देख लेंगे, ठीक है। तो लास्ट में इनको सॉल्व करेंगे, ये प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है जो आए हुए हैं। डन है, चलो अब आगे चलते हैं। तो इसको लिख लेते हैं फिर आगे बढ़ते हैं, ठीक है। फिर ये कीस्टोन स्पीसीज वगैरह देखेंगे, लिखना आगे। अब हमने इकोसिस्टम लिख लिया था, अब हमें लिखना था बायोम, है ना, बायोम इकोलॉजी। तो लिखो उसको। देखो, किसी विशिष्ट भौगोलिक क्षेत्र में, किसी विशिष्ट भौगोलिक क्षेत्र में, किसी विशिष्ट भौगोलिक क्षेत्र में एक ही प्रकार की जलवायु में, किसी विशिष्ट भौगोलिक क्षेत्र में एक ही प्रकार की जलवायु में विकसित, एक ही प्रकार की जलवायु में विकसित सामान्य प्रकार के, एक सामान्य प्रकार के पारिस्थितिकी तंत्र को, एक सामान्य प्रकार के पारिस्थितिकी तंत्र को बायोम इकोलॉजी कहा जाता है, बायोम इकोलॉजी कहा जाता है। सही है। जैसे विषुवत रेखीय बायोम, जैसे विषुवत रेखीय बायोम, टैगा बायोम, बायोम का पूरा टॉपिक हमें पढ़ना है। देखो अगर मैं दूं, जितना हमने आज देखा है ये डिफाइन कर रहा है इकोलॉजी को कि हमें आगे इकोलॉजी, इन्वायरमेंट इकोलॉजी में कौन-कौन से टॉपिक पढ़ने हैं, है ना। सबसे पहले हमने देखा पॉपुलेशन, तो हमें पॉपुलेशन से संबंधित अवधारणाएँ पढ़नी होंगी, मतलब स्पीसीज से, पॉपुलेशन का मतलब क्या था, स्पीसी, तो हमें स्पीसीज से संबंधित अवधारणाएँ पढ़नी होंगी। फिर हमने पढ़ा कम्युनिटी, तो हमें कम्युनिटी से संबंधित अवधारणाएँ पढ़नी होंगी, कैसे आपस में प्रजातियाँ इंटरेक्ट करती हैं। फिर इकोसिस्टम हमें पढ़ना होगा, फिर हमें बायोम्स पढ़ने होंगे, है नहीं। तो इन्हीं से यही आपको डिफाइन कर रहा है आपके किसको, आगे सिलेबस को। चलूं आगे, आगे लिखना बायोस्फीयर, आगे क्या लिखोगे, बायोस्फीयर, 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 जैवमंडल, क्या बोलते हैं, जैवमंडल। लिखना पृथ्वी का वह भाग, पृथ्वी का वह भाग जहाँ, जहाँ जीवन मौजूद है, पृथ्वी का वह भाग जहाँ जीवन मौजूद है बायोस्फीयर कहलाता है, जैवमंडल कहलाता है। यह सभी बायोम्स का समूह है।
ठीक है, स्थलमंडल लिथोस्फीयर, ये क्या होगा? हाइड्रोस्फीयर, और ये आपका एटमॉस्फेयर। तो इनके तीनों के संगम पर क्या है? पूरा का पूरा जीवन है, तो इसे क्या बोलेंगे? बायोस्फीयर। ठीक है, हाँ इसको बना लो, हाइड्रोस्फीयर, एटमॉस्फेयर। ठीक है, चलो अब प्रजातियों से संबंधित कुछ कुछ अवधारणाएं हैं। देखो इनको कम्युनिटी में भी पढ़ा जा सकता है और स्पीसीज में भी पढ़ा जा सकता है, ठीक है, पॉपुलेशन में भी। कम्युनिटी में ऐसे पढ़ सकते हैं कि किन किन डिफरेंट डिफरेंट स्पीसीज में आपस में इंटरेक्शन है। पॉपुलेशन में ये पढ़ सकते हैं कि किस पॉपुलेशन को क्या नाम दिया जाता है, है ना। तो हम लिख लो आगे प्रजातियों के प्रकार, ठीक है, सॉरी एक सेकंड और, दो टर्म हमारे रह गए, एक सिन इकोलॉजी और एक ऑटो इकोलॉजी। तो लिखना पहला शब्द, इसकी हिंदी में बताता हूं, ऑटो इकोलॉजी लिखना, ऑटो इकोलॉजी। अगला दो टर्म होते हैं जो यूज होते हैं, एक होता है ऑटो इकोलॉजी, इकोलॉजी, इसे हिंदी में बोलते हैं स्व पारिस्थितिकी, ऑटो इकोलॉजी, स्व पारिस्थितिकी, स्व पारिस्थितिकी। लिखना किसी प्रजाति का, किसी प्रजाति विशेष का, किसी प्रजाति विशेष का उसके पर्यावरण में, किसी प्रजाति विशेष का उसके पर्यावरण में अध्ययन ही ऑटो इकोलॉजी कहलाता है, स्व पारिस्थितिकी कहलाता है।
स्व पारिस्थितिकी कहलाता है। अगला लिखना syn ecology, S Y N, syn ecology, इसे बोलते हैं सह पारिस्थितिकी, सह के ऊपर बिंदी, सह पारिस्थितिकी। लिखना किसी समुदाय का, किसी समुदाय का उसके पर्यावरण में अध्ययन में अध्ययन ही सिन इकोलॉजी कहलाता है। क्या कहलाएगा? सिन इकोलॉजी कहलाएगा। डन है। अब देखो पॉपुलेशन इकोलॉजी किसमें चला जाएगा? पहले वाले में। और कम्युनिटी इकोलॉजी किसमें आ जाएगा? इसमें आ जाएगा। इसको यूँ भी बोल सकते थे, समुदाय की विभिन्न प्रजातियों के जीवों का अध्ययन, आया ना। इसे ये भी तो बोल सकते थे सह पारिस्थितिकी सिन इकोलॉजी को। देखो क्या लिखा था, किसी समुदाय के विभिन्न जीवों का, है ना, उसके पर्यावरण के साथ अध्ययन को क्या बोलेंगे? सिन इकोलॉजी। अब वो किस तरह से घुमा के देगा, आपको वहाँ पर लॉजिक लगाना है। डन है। तो कई बार इस शब्द का भी यूज होता है, auto ecology and syn ecology, लेकिन शुरू में अगर मैं इसको बताता तो समझ में नहीं आने वाला था, लेकिन अब हमने सब पढ़ लिया तो अब इसको आराम से देख सकते हैं। तो ऑटो इकोलॉजी क्या है और सिन इकोलॉजी क्या है। अब आगे लिखो प्रजातियों के प्रकार, टाइप्स ऑफ स्पीसीज। सॉरी,
इसको नेक्स्ट फैसिलिटी है।
है, हाँ जी, कुंजी शिला ऐसी लिखते हैं क्या? कुंजी शिला, ठीक है, कुंजी शिला प्रजाति, की स्टोन स्पीसीज, क्या कहते हैं इसको? की स्टोन स्पीसीज।
पड़ जाती है
प्रजातियों के प्रकार, उनको अलग अलग नाम होते हैं ना प्रजातियों के, जैसे keystone species, invasive alien species, indicator species, flagship species, umbrella species, dominant species. तो अलग अलग स्पीसीज हैं, किन्हें क्या कहा जाता है वो अब देखेंगे। यहीं से हर साल क्वेश्चन आते हैं, सही है।
पहला है बीच में।
पहला कीस्टोन, चलो देखो, की स्टोन नाम से देखो क्लियर है, की और फिर क्या लिखा है, स्टोन, और फिर क्या है, प्रजाति। ऐसी प्रजाति जो की स्टोन के समान हो। अब की स्टोन क्या, सबसे महत्वपूर्ण पत्थर। की स्टोन का मतलब सबसे महत्वपूर्ण पत्थर। तो आपने प्राचीन टाइम में देखा होगा मेहराब बनी होती है, ऐसे गोल से गेट होते थे यूँ, और उनमें सबसे महत्वपूर्ण ईंट कौन सी है जो बीचों बीच लगी होती है। अगर उसको खिसका दो तो पूरा का पूरा मेहराब क्या हो जाएगा, नीचे गिर जाएगा। लेकिन उस ईंट की संख्या ज्यादा होती है क्या? एक ही होती है, एक या दो ईंट होंगी जो बीचों बीच ऐसे फिट होंगी। It means क्या मैं इसको यहाँ अप्लाई करूँ कि किसी इकोसिस्टम में ऐसी प्रजाति जिसकी संख्या तो कम होती है लेकिन उसका महत्व उसकी तुलना में बहुत ज्यादा होता है। ऐसी प्रजाति जिसकी संख्या तो क्या होती है, कम होती है, लेकिन उसका महत्व उसकी तुलना में बहुत ज्यादा होता है, ऐसी प्रजाति को क्या बोलते हैं, की स्टोन स्पीसीज। समझ में आया? इसको देखो, इस डायग्राम से भी देख सकते हैं। देखो अगर मैं आपको दिखाऊं, इस डायग्राम में अगर आप देखोगे, देखना ये दिखा, यहाँ पर देखना ये मेहराब बना हुआ इस तरह से, और इसमें देखो सबसे इंपॉर्टेंट जो आपको ब्रिक नजर आ रहा है, ईंट नजर आ रही है, वो कौन सी है ये? अगर ये यहाँ से कोलैप्स हो जाए तो पूरा का पूरा क्या हो जाएगा, ये मेहराब कोलैप्स हो जाएगा, है ना। लेकिन इसकी संख्या बहुत कम है। तो इसी से कंसेप्ट को लिया गया है कि ऐसी प्रजातियाँ जिनकी इकोसिस्टम में नंबर तो बहुत ज्यादा नहीं होता लेकिन उसका इंपॉर्टेंस उसकी तुलना में कई गुना ज्यादा होता है, और अगर इनको आप इकोसिस्टम से रिमूव कर दोगे तो पूरा का पूरा इकोसिस्टम ही क्या हो जाएगा, कोलैप्स हो जाएगा। सही। अब इसको एग्जांपल से देखो, देखना कि मान लो कि टॉप प्रीडेटर है, टॉप प्रीडेटर मतलब जो मांसाहारी, जो शिकार करके खाते हैं। तो मान लो कि हमने क्या किया, सवाना में से लॉयन को हटा दिया, शेर को हटा दिया, तो जैसे ही हम शेर को हटाएँगे तो ये टॉप मांसाहारी है, तो नीचे के जो शाकाहारी है उनकी संख्या बढ़ जाएगी। अगर उनकी संख्या बढ़ जाएगी तो जो सवाना में घास है उसकी संख्या क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो आपस में इन्हीं में फिर बाद में क्या होने लगेगा, कंपटीशन होने लगेगा, तो पूरा का पूरा इकोसिस्टम क्या कर जाएगा, कोलैप्स कर जाएगा। सिर्फ एक लॉयन को, और लॉयन कितने को होंगे, बहुत ज्यादा थोड़ी है, पूरे के पूरे अगर उस सवाना क्षेत्र में देखें तो कितने लॉयन होंगे, हजार, दो हजार, बस। तो इतनी सी पॉपुलेशन को हटा देने से क्या क्या हो सकता है।
सही है? इसी तरह कुछ क्षेत्रों में क्या होता है, जैसे वॉल्फ होते हैं, भेड़िए क्या करते हैं, हिरण का शिकार करेंगे, तो अगर उसको हटा दिया जाए तो हिरणों की संख्या बढ़ जाएगी और वहाँ पर जो पेड़ पौधे होंगे उनकी संख्या क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, वो उनको चर जाएँगे। तो इट मीन्स क्या, ये जो जो तुम्हारा भेड़िया था इसने क्या किया, उस हिरण की जनसंख्या को नियंत्रित करके पूरे इकोसिस्टम को बैलेंस में रखा। तो कीस्टोन हुआ या नहीं हुआ? तो कुछ ऐसी जो प्रजातियाँ होती हैं जो अन्य का शिकार करके पूरे इकोसिस्टम को बैलेंस में बनाए रखती हैं, नहीं है? लेकिन कुछ ऐसी होती हैं जो दूसरों को भोजन उपलब्ध कराती हैं। बहुत सारी ऐसी प्रजातियाँ हैं जो दूसरों को क्या करेंगी, भोजन उपलब्ध कराएँगी, जिससे पूरा का पूरा क्या रहता है, इकोसिस्टम बना रहता है। उसमें से एक है प्रेरीज डॉग। क्या है? प्रेरीज डॉग। उसको गिद्ध भी खाता है, उसको कई सारे जीव खाते हैं, जिससे क्या फूड चेन बनी रहती है। समझ में आया? तो पहला कीस्टोन स्पीसीज कैसी हो सकती है, जो दूसरों का शिकार करती है। जैसे शार्क हुई तो शार्क क्या करेगी, छोटी मछलियों का शिकार करेगी, सही है? अगर वो शार्क ना हो तो वो मछलियाँ बढ़ेंगी, बढ़ जाएँगी, तो वो जिनको खाती है उनकी संख्या क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, तो पूरा इकोसिस्टम बिगड़ने लगेगा, सही। अब देखो, कुछ प्रजातियाँ ऐसी होती हैं जो ना तो शिकार करती हैं ना भोजन उपलब्ध कराती हैं। वो क्या करती हैं, इकोसिस्टम को मैनेज करती हैं। कैसे मैनेज करती हैं? वो जो उनका जो आवास है उसको जिस तरह का है उसी तरह का बनाए रखने में सहायता करती हैं। इन्हें बोलते हैं इकोसिस्टम इंजीनियर्स। क्या बोलते हैं? Ecosystem engineers. देखो इधर, मैंने अभी तक आपको कीस्टोन स्पीसीज की बेसिक परिभाषा बता दी, लेकिन ये कितने तरह का हो सकते हैं जीव। एक तो हो सकते हैं कौन? प्रीडेटर्स, जो दूसरों को शिकार करे। दूसरे कैसे हो सकते हैं? प्रे, जो भोजन अवेलेबल कराते हैं दूसरों को। तीसरा कौन सा होता है? इको सिस्टम इंजीनियर्स। क्या बोलते हैं इनको? Ecosystem engineers. अब ये क्या होते हैं देखना, ये ना तो किसी को खाते हैं और ना किसी को भोजन उपलब्ध कराते हैं। इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल है एलिफेंट, हाथी। हाथी सवाना क्षेत्र में रहता है और सवाना क्षेत्र में घास की प्रधानता पाई जाती है, है ना। वहाँ पर क्या रहेगा? घास रहेगी। किस तरह का होगा वो? ये मान लो यूँ है तो वो सारे में क्या रहेगी, इस तरह से घास रहेगी और कहीं कहीं पर आपको वृक्ष नजर आएँगे, सही। अब हाथी क्या करता है, एलिफेंट क्या करता है कि वो इन पेड़ों को क्या करेगा, तोड़ के खा जाएगा, सही है। अगर एलिफेंट इसको तोड़कर ना खाए, हाथी इनको तोड़कर ना खाए, तो इनकी संख्या बढ़ती चली जाएगी और इनकी संख्या बढ़ने से ये इकोसिस्टम धीरे धीरे किसमें कन्वर्ट हो सकता है, फॉरेस्ट इकोसिस्टम में कन्वर्ट हो जाएगा। तो हाथी क्या करेगा? इन सब की सफ़ाई करता रहेगा। तो हाथी इन सबको क्या कर देगा? रिमूव करता है और क्या करेगा? इस पूरे पारितंत्र को कैसा बनाए रखता है? सवाना टाइप ग्रासलैंड बनाए रखेगा। तो उसने ना तो भोजन उपलब्ध कराया, ना उसने किसी का शिकार किया, उसने क्या किया? इस पूरे इकोसिस्टम को जिस तरह का है उसी तरह का बनाए रखने में उसकी क्या की? मदद की। सही है? तो इसे क्या बोलेंगे? इकोसिस्टम इंजीनियर्स बोलेंगे। इसी तरह से कुछ ऐसे जीव भी होते हैं जो क्या करते हैं? म्यूचुअल रिलेशन रखते हैं। क्या रखते हैं? म्यूचुअल रिलेशन रखते हैं कि आप मुझे कुछ दो, मैं तुम्हें कुछ दूँगा। जैसे कोरल, वो एल्गी को बनाए रखते हैं, एल्गी उन्हें बनाए रखता है। तो इस तरह का भी संबंध पाया जाता है। तो मेनली इस तरह का आपको कीस्टोन स्पीसीज देखने को मिलेंगी। या तो क्या होंगी? प्रीडेटर होंगी, या वो प्रे होंगी, या वो इकोसिस्टम इंजीनियर होंगी, या वो म्यूचुअल रिलेशन वाली होंगी। डन है? इतनी बात समझ में आई? फिर हमें इसके लिखने होंगे एग्ज़ाम्पल। क्या लिखने हैं? एग्ज़ाम्पल। उन एग्जाम्पल्स को मैं दिखाता हूँ वन बाय वन आपको, और फिर हम उसको नोट डाउन करना शुरू कर देंगे, ठीक है? देखना, सबसे पहला एग्जाम्पल तो मैंने अभी आपको बताया कौन सा, एलिफेंट वाला, सही है? लेकिन मुझे कुछ चीजें और बतानी है आपको। कैल्प फॉरेस्ट के बारे में बताना है। अभी तक कोरल के बारे में क्वेश्चन ले चुका है, कैल्प फॉरेस्ट के बारे में नहीं लिया। आप में से कितने लोग जानते हैं कैल्प के बारे में? सुना नाम? अभी बताता हूँ, ठीक है। उसको बताना बहुत जरूरी है कि अभी तक वो वहाँ तक नहीं गया, पता लगे इसी से क्वेश्चन ले ले, ठीक है। तो देखो इधर इस वाले डायग्राम में देखना, ये तो समझ में आ ही गया होगा। कीस्टोन क्या है? शार्क है। अब देखो इस डायग्राम में, इस शार्क ने इन मछलियों को खाया, सही है। तो इनकी संख्या कितनी है? दो है। जैसे ही आपने शार्क को गायब किया, इनकी संख्या कितनी हो गई? बढ़ गई। लेकिन इधर देखना, इनकी संख्या दो, तो इनकी संख्या देखो, ये नीचे वाले जो लेवल पर जीव हैं इनकी संख्या दिखाई दे रही है आपको, ये चार दिख रहे हैं आपको, ये दो है, ये एक है। डन। जैसे ही आपने शार्क को गायब किया, इनकी संख्या कितनी हो गई? चार। और नीचे वालों की संख्या देखो, गायब होगी, एक ही रह गया। मतलब इनकी संख्या बढ़ने से इन्होंने इनको खा लिया, ओवर एक्सप्लोइटेशन हो गया, तो ये पूरा का पूरा इकोसिस्टम क्या हो जाएगा? अब ये भी धीरे धीरे मरने लगेंगे भूख से, हाँ है ना। तो पूरा का पूरा इकोसिस्टम ही क्या हो जाएगा? कोलैप्स हो जाएगा। समझ में आया? और इधर देखो ये बराबर डायग्राम बना हुआ है, देखो ये रहा कीस्टोन, ये हटेगा तो पूरा का पूरा क्या हो जाएगा? इकोसिस्टम कोलैप्स हो जाएगा। डन है। ये रहा टाइप्स ऑफ कीस्टोन स्पीसीज। सबसे पहले कौन सा था? प्रीडेटर्स है। दूसरा कौन सा होगा? प्रे।
फिर क्या होगा? इकोसिस्टम इंजीनियर्स, और फिर क्या होगा? म्यूचुअलिस्ट, जो म्यूचुअल रिलेशन है रखते हैं। और फिर प्लांट्स भी कुछ ऐसे होते हैं जो क्या करते हैं? म्यूचुअल रिलेशन, जो आपको क्या करते हैं, सॉरी, कीस्टोन स्पीसीज की भूमिका निभाते हैं। और इसका बेस्ट एग्जांपल है सोनरेन डेजर्ट में सेगुआरो कैक्टस। क्या है? सेगुआरो कैक्टस, नागफनी जिसे हम कहते हैं, कैक्टस का पौधा। वो क्या करता है? बहुत सारे जीवों को रहने का स्थान प्रदान करता है, ठीक है। तो वो उसका हम देख लेंगे अभी। तो ये सारे इसके क्या रहेंगे? टाइप हैं। अब एग्जाम्पल देखो, सबसे पहले आपको देखना होगा कैल्प फॉरेस्ट। क्या देखना होगा? Kelp forest. ये जो कैल्प फॉरेस्ट, कैल्प फॉरेस्ट नहीं है, ये पानी के अंदर है। क्या है? पानी के अंदर वृक्षों जैसे ऊंचे ऊंचे आपको इस तरह के कुछ संरचनाएँ नजर आएँगी, प्लांट्स नजर आएँगे आपको। लेकिन ये वास्तव में प्लांट्स ना होकर क्या है? शैवाल है। क्या है? शैवाल। क्या है? शैवाल, एल्गी, मैक्रो एल्गी बोलते हैं इनको। क्या बोलते हैं? मैक्रो एल्गी। तो देखो ये क्या करेंगे, समुन्द्र के बॉटम से निकलेंगे और क्या करेंगे, सरफेस तक पहुँच जाते हैं। एल्गी हैं, प्रकाश संश्लेषण करेंगे तो इनको प्रकाश चाहिए। दूसरा, प्लांट जैसे हैं, एल्गी हैं, तो इन्हें क्या चाहिए? न्यूट्रिएंट्स चाहिए। तो ये कहां उगेंगे? तट के पास। न्यूट्रिएंट्स कहां मिलेंगे? तट के पास। उगने के लिए धरातल चाहिए। देखो अब तीन कंडीशन चाहिए, उगने के लिए धरातल चाहिए, सूर्य का प्रकाश भी चाहिए और न्यूट्रिएंट्स भी चाहिए। तीन चीजें चाहिए, तो तीनों कहां मिलेंगी? तट के पास। कॉन्टिनेंटल शेल्फ, सूर्य का प्रकाश कहां तक जाता है? मैक्सिमम 200 मीटर तक। तो ये क्या रहेंगे? उससे बहुत ऊपर। तो स्थल चाहिए उगने के लिए, तो तट के पास रहेंगे जहां पर न्यूट्रिएंट्स पर्याप्त मात्रा में है, प्रकाश पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध होता रहे। तो 50 से 150 फीट की गहराई में ये पाए जाते हैं और फिर वहां से ये बढ़ते हुए कहां तक आते हैं? सागर की सतह तक आ जाते हैं। इन्हें क्या बोलते हैं? याद रखना, ये कोई प्लांट नहीं, ये क्या है? एल्गीज हैं। क्या है? शैवाल है। और शैवालों में भी कौन से शैवाल? भूरे शैवाल। कौन से? भूरे शैवाल। डन है। अब होता क्या है देखो, इसमें इसका क्या लेना देना कीस्टोन स्पीसीज से। यहां पर एक ये जीव रहता है, इसे बोलते हैं सी ओटर। क्या बोलते हैं इसको? सी ओटर। और एक दूसरा जीव है सी अर्चिन। क्या है? Sea urchin. ये क्या करती है, ये इतना है कि ये इसको क्या करेगी, कुछ ही दिनों में गायब कर देगी पूरे को। मतलब इसकी खाने की स्पीड इतनी है कि ये इसको गायब कर सकती है। तो ये सी अर्चिन। लेकिन इस सी अर्चिन का शिकार कौन करता है? ये सी ओटर। ये इसका शिकार करता है, जिससे क्या रहता है, वो कैल्प फॉरेस्ट बना रहता है। क्या रहता है? कैल्प फॉरेस्ट बना रहता है। बात समझ में आई? तो यहां पर कीस्टोन स्पीसीज कौन हुआ? Sea otter.
तो कैल्प फॉरेस्ट में सी ओटर एक कीस्टोन स्पीसीज है जो पूरे इकोसिस्टम को बनाए रखती है। और ये जो कैल्प फॉरेस्ट होंगे आपके, यहाँ पर जैसे कोरल है उसी तरह का ये काम करते हैं। जैव विविधता के केंद्र है यहाँ पर, हर तरह की मछलियाँ, हर तरह के क्या करेंगे, जीव यहाँ पर रहेंगे। हाँ या ना? सही है, उनको रहने के लिए आवास चाहिए, अंडे देने के लिए आवास चाहिए। जब मछलियाँ होंगी तो इन पर पक्षी भी बहुत सारे क्या करेंगे, डिपेंड करेंगे। तो एक पूरी की पूरी फ़ूड चेन, फ़ूड वेब यहाँ पर बना होता है कैल्प फॉरेस्ट में। लेकिन इसको थोड़ा और बता दूँ, कभी आ गया तो आपको ध्यान में रहेगा कैल्प फॉरेस्ट के बारे में। देखो ये रहा, सही है, तब इसको भी लिखा दूँगा कैल्प फॉरेस्ट को भी, लेकिन समझ लो, पहले समझ लें फिर हम क्या करेंगे। सबसे पहली बात देखना, कोरल की क्या विशेषता होती है। कोरल उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में देखने को मिलती है, 30 डिग्री नॉर्थ से 30 डिग्री साउथ तक लगभग, जो प्रवाल भित्तियाँ बनाती हैं वो कोरल, सही है, हार्ड कोरल जिसे बोलते हैं। लेकिन ये कहाँ मिलते हैं? ये टेम्परेचर ठंडे जल में मिलते हैं। कैसे जल में मिलते हैं? ठंडे जल में। It means ये टेम्परेट में और आर्कटिक क्षेत्र में देखने को मिलते हैं। कहाँ पर? टेम्परेट और आर्कटिक क्षेत्र में देखने को मिलेंगे, समुद्रों के, सॉरी महाद्वीपों के तटों के पास। डन है, तट के पास, क्योंकि वहाँ न्यूट्रिएंट्स हैं, प्रकाश उपलब्ध है, उगने के लिए धरातल है नीचे। डन है, कॉन्टिनेंटल शेल्फ पर होंगे। चलूं आगे। दूसरा ये क्या है, सबसे पहला टर्म क्या लिखा है, मैक्रो एल्गी। एल्गी मतलब जो बड़े बड़े शैवाल हैं। फिर देखो इसके बाद इसमें से हमें दूसरी बात याद क्या करनी है, ये क्या है, इकोसिस्टम इंजीनियर्स हैं। क्या है, इकोसिस्टम, पानी को साफ रखते हैं, सेडिमेंट्स को बनाए रखते हैं, वो सब काम करते हैं कौन, ये इकोसिस्टम इंजीनियर्स के रूप में काम करते हैं। दूसरा, ये कैसे शैवाल है, ब्राउन एल्गी है। कैसे हैं, ब्राउन, भूरे शैवाल है। कैसे हैं, भूरे शैवाल। ये रहा, जो रहते कहाँ हैं, in cool relatively shallow waters close to the shore, तट के पास ठंडे वाटर में रहते हैं, जहाँ पर पोषक तत्वों की अधिकता पाई जाती है। ये बात समझ में आया। फिर देखना, फिर यहाँ लिखा है primary associate with temperate and Arctic waters. कहाँ पर, टेम्परेट क्षेत्र में और आर्कटिक क्षेत्र में पाए जाते हैं। एक अपवाद है इसका, सिर्फ उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में ये गैलापागोस मेराइन रिजर्व में पाए जाते हैं। याद है मैंने पढ़ाया था, तो वहाँ पर गैलापागोस द्वीप के पास यहाँ पर ये मिलते हैं सिर्फ ट्रॉपिकल रीजन्स में, अदरवाइज ये कहाँ मिलेंगे, ठंडे इलाकों में ही देखने को मिलते हैं। डन है। इसके बाद देखना, इसका एक वर्ग भी कभी पूछ सकता है। देखो ये कौन सा है, लैमिनेरिया वर्ग से संबंधित है। किससे संबंधित है, लैमिनेरिया वर्ग। यूपीएससी का कोई पता नहीं है। जो मैंने अभी एक पहले आपको क्वेश्चन दिखाया था निडेरिया लिखा था, मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में दिखाया था, उसमें लिखा हुआ था निडेरिया। एक सेकंड देना मुझे, ये देखो भाई, यहाँ पर ये क्वेश्चन देखो, इस क्वेश्चन में देखो ये दिख रहा है निडेरियंस, तो ये उसने कहाँ से लिया? ये कोरल से लिया उसने। कोरल सिलेंट्रेटा वर्ग का है या निडेरिया वर्ग का जंतु है? किसका है? सिलेंट्रेटा वर्ग का या निडेरिया वर्ग का जंतु है। तो उसने कोरल ना लिखकर क्या लिख दिया? निडेरिया। समझ में आया? सही है ना, उसने वर्ग लिख दिया। तो इसी तरह हमें इसका भी क्या रखना है, ये मैं हमेशा से लिखाता था दोनों। कोरल जब पढ़ाता हूं तब लिखाया ही आप लोगों को कि सिलेंट्रेटा वर्ग से है, निडेरिया वर्ग से है, दंश कोशिकाएं पाई जाती हैं, सब लिखाया। तो वो हमेशा से तो उसने यही पूछ लिया, ठीक है। तो आपको थोड़ा डिटेल में जाने की जरूरत पड़ती है। तो ये देखो यहां पर, तो हमें क्या लिखेंगे, लेमिनेरिया से मेनली क्या ये संबंधित है, डन है। इसके बाद देखना और भी बहुत सारे वर्ग हैं। देखो यहां पर लिखा मैक्रोसिस्टिस, ये भी याद रखना एक शब्द ये रहेगा, और बाकी बहुत सारे वर्ग हैं, इतना नहीं जाएगा, बस ये वाला शब्द याद रखना है आपको और एक ये वाला शब्द याद रखना है, डन है। इससे आपका लगभग क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। अब इसके बाद देखो यहां पर उसने वितरण बताया हुआ है कहां कहां है, तो आप समझ ही गए हो कि अटलांटिक में कहां मिलेगा, ऊपर की साइड में मिलेगा, सही है भाई। अटलांटिक महासागर में अगर मैं कहूं नॉर्थ अमेरिका, तो नॉर्थ अमेरिका के वेस्टर्न पार्ट में मिलेगा, ईस्टर्न पार्ट में मिलेगा, सही है। यूरोप के कहां मिलेगा, जहां पर तुम्हारा फ्रांस है, जर्मनी है, इस क्षेत्र में मिलेगा, कैनारी की ठंडी जलधारा और उसके ऊपर का भाग। इधर आओगे तो रशिया का सखालीन वाला और जापान का क्षेत्र वहां पर मिलेगा। दक्षिण में आओगे तो ऑस्ट्रेलिया का जो वेस्टर्न कोस्ट जहां ठंडी जलधारा चलती है, प्लस नीचे का तट, न्यूजीलैंड के नीचे वाला, ऑस्ट्रेलिया के नीचे एडिलेड वगैरह। इसके बाद आप साउथ अफ्रीका में जाओगे तो जो नीचे का जो पार्ट है बिल्कुल मुड़ा हुआ अफ्रीका का, जहां पर साउथ अफ्रीका उसका तट। साउथ अमेरिका में देखोगे तो जहां पर ठंडी जलधारा, बेंगुला की ठंडी जलधारा चलती है, सॉरी अफ्रीका में बेंगुला की ठंडी जलधारा और साउथ अमेरिका में किसकी, हमबोल्ट की ठंडी जलधारा, वहां पर वो देखने को मिल जाएगा। तो लगभग किसमें मिलेगा, शीतोष्ण क्षेत्रों में और आर्कटिक क्षेत्र में, डन है। तो ये इसको अब रटने की जरूरत आपको नहीं है। देखो अगर मैं बोल भी दूं तो देखो ये देखा ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, फिर साउथ अफ्रीका, दिख गया। फिर देखो क्या लिखा है, Macrocystis occur throughout the north eastern and south eastern Pacific Ocean, southern ocean archipelago, Australia, New Zealand, वही सेम है। फिर इसके बाद सैन फ्रांसिस्को, कैलिफोर्निया और एल्यूशन आइलैंड, वही ऊपर वाला पार्ट, डन है। इसका डायग्राम हम बना लेंगे लास्ट में कि इसका डिस्ट्रीब्यूशन कहां पर है। देखो की स्टोन स्पीसीज पढ़ाने लगो तो उसी में कितना कुछ है, लेकिन उसमें सिर्फ की स्टोन की नॉलेज नहीं है, बहुत सारी चीजों की नॉलेज है, क्योंकि यूपीएससी कुछ कुछ चीजों से नाम देके पूछ दे रहा है, तो आपको इसको एक बार पढ़ लोगे तो दिक्कत नहीं रहेगी, डन है।
अब देखो इसके बारे में कुछ कुछ विशेषताएं हैं जो शॉर्ट में लिखा है। देखो कैल्प्स आर नॉट प्लांट्स, ये पादप नहीं है, इन्हीं को लगा के पूछ लेगा किसी दिन। But rather extremely large brown algae and many different species of kelp make the kelp forest. ठीक है, ब्राउन एल्गी मेनली होता है। फिर दूसरा देखना, some kelp species can measure up to 150 feet, 150 feet तक होती है। मैंने बताया ना कहां से 50 से लेकर 150 फीट के बीच उगता है, तो इट मींस क्या उसे सरफेस तक आने के लिए कितना ऊंचा होना पड़ेगा, 150 फीट। डन है। फिर if living in ideal physical condition kelp can grow 18 inch a day, एक दिन में 18 इंच बढ़ जाता है ये, अगर इसको आइडियल कंडीशन मिलती रहे तो। फिर देखो kelp forest comprise one of the ocean's most diverse ecosystem, बहुत विविधता यहां पर पाई जाती है। Many fish species use kelp forest as nurseries for their youngs, while sea birds and marine mammals like the sea lion, otter and even grey whale use them as a shelter from predators and storm. मतलब सभी जीव जंतुओं को वो क्या करता है, उनको आवास प्रदान करता है, उनकी सुरक्षा करता है, वहां पर अंडे देने की सुविधा, उनके बच्चों को पालने की सुविधा, उनको भोजन की व्यवस्था, वो सब उपलब्ध कराता है। कौन? Kelp forest. तो बायोडायवर्सिटी के सेंटर होंगे या नहीं होंगे? होगा। और देखो ये किसमें आ रहा है, ठंडे क्षेत्र में है, तो ग्लोबल वार्मिंग का प्रभाव इस पर पड़ेगा या नहीं पड़ेगा? जैसे आप ग्लोबल वार्मिंग का प्रभाव किस पर बता रहे हो, कोरल पर। एक एग्जांपल कैल्प का भी लिखना साथ में कि ग्लोबल वार्मिंग के कारण क्या हो रहा है, कैल्प फॉरेस्ट का जो निश है वो बदलता जा रहा है, अर्थात उनकी जो कंडीशंस हैं उनके लिए वो बदलती जा रही हैं। तो इनका क्या होगा, ये मूव तो कर नहीं सकते, इनका विनाश ही होना है, आया ना, माइग्रेशन तो कर नहीं सकते। <clears throat> तो इसके साथ साथ जैव विविधता को भी तो खतरा उत्पन्न होगा। तो आप कैल्प को भी एग्जाम्पल लिख सकते हो किसमें, ग्लोबल वार्मिंग के जो प्रभाव है उसमें। डन। फिर देखो आगे, the sea urchin can destroy entire kelp forest at a rate of 30 feet per month. ये होता है ना, कौन, सी अर्चिन, सभी दिखाया था जो, तो वो क्या कर सकती है, 30 फीट एक दिन में उड़ा देगी अगर उसका बस चले तो। ठीक है, by moving in herds sea otter play key role in stabilizing sea urchin population so that kelp forest may thrive. तो सी ऑटर जो है वो इसको कंट्रोल करता है। डन है। तो ये सारा का सारा आपको क्या करना है, giant kelp is harvested from kelp forest. यहां से कुछ पदार्थों को भी प्राप्त किया जाता है जो क्या करते हैं, binding agent in products like ice cream, cereals, ranch dressing, yogurt, toothpaste, lotion, इन सब में ये बाइंडिंग एजेंट, चिपकाने वाले एजेंट के रूप में काम करते हैं। तो इनका उपयोग भी किया जाता है। तो मोटा मोटा आपको समझ में आ गया होगा कि कैल्प फॉरेस्ट क्या है। खास विशेषता याद रखना बस, एक तो ठंडे क्षेत्रों में मिलेंगे, दूसरा तटों के पास मिलेंगे, डेढ़ सौ फीट की गहराई मैक्सिमम है इनकी, सही है। एक ये प्लांट नहीं है, क्या है, ब्राउन एल्गी है, लेमिनेरिया इनका वर्ग है, डन है। और भी वर्गों के मिलते हैं, मेनली क्या है, लेमिनेरिया है, डन है। और यहाँ पर सी ओटर जो है वो क्या करता है, एक की स्टोन स्पीसीज की भूमिका निभा रहा है, दैट्स ऑल. चलो, तो ये एक इसका एग्जाम्पल था। देखो ये दिख रहा है, इसको देखो एग्जाम्पल में दिख रहा है, ये देखो यहाँ से उग रहा है और ऊपर की ओर देखो सी सरफेस की ओर जा रहा है, दिख रहा है? देखो देखो ये सी बर्ड्स हैं, ये पूरे के पूरे, ये फिशेस हैं, पेंगुइन है, डिफरेंट डिफरेंट स्पीसीज क्या कर रही है यहाँ पर रह रही है। देखो ये इसको क्या चाहिए, आधार चाहिए, और देखो ऊपर उग रहा है, डन। ये भी इसका क्या है, पूरा का पूरा एक डायग्राम है जो आप देख सकते हो। दूसरा देखो एक और जो इसका एग्जाम्पल है किसका, कीस्टोन स्पीसीज का, स्टारफिश। क्या है, स्टारफिश। तो ये भी क्या करती है, अपने पारितंत्र में जीवों को क्या करती है, नियंत्रित करती है, प्रीडेटर के रूप में काम करती है। किसके रूप में, प्रीडेटर। अभी हमने जो देखा था कौन भला, सी ओटर, वो भी क्या था, प्रीडेटर था, डन है। तो ये भी प्रीडेटर के रूप में काम करती है, इसको बहुत ज्यादा लिखने की जरूरत हमें नहीं है। ये जो मैंने आपको बताया था कौन था, वॉल्स एंड एल्क। एल्क लिखा होता है, एल्क कुछ नहीं है, एक लाइट ग्रे कलर का, लाइट या ब्राउन कलर का एक क्या डियर है, एक हिरण है। तो ये क्या करेगा, इसका शिकार करेगा, जिससे ये ओवर ग्रेजिंग नहीं कर पाएगा, ये पूरा का पूरा जो वृक्ष पारितंत्र है वो बना रहेगा, वरना ये क्या कर देगा, इस पूरे इकोसिस्टम को कोलैप्स करा देगा, सही है। तो ये क्या करेगा, प्रीडेटर के रूप में इनकी संख्या को नियंत्रित करता है, डन है। तो ये भी इसका एग्जाम्पल अभी हम लिखेंगे सारे का सारा, ठीक है। तो ये पूरा इसके बारे में, तो एलिफेंट लिखा हमने भी देखा था, ये क्या करता है, ये इंजीनियर्स हैं, क्या है, इकोसिस्टम इंजीनियर्स के रूप में काम करेगा, ये भी हमने देख लिया। इसके बाद हमने पेरिस डॉग है ये, अब ये क्या करेगा, जो शिकारी पक्षी हैं उनको शिकार उपलब्ध कराएगा और अन्य जानवरों को भी क्या करेगा, इसका शिकार करके भोजन प्राप्त होगा। तो ये किस रूप में काम कर रहा है, एज ए प्रे के रूप में काम कर रहा है, ठीक है। फिर ये देखो, ये कौन से बीज हैं, ये क्या करती हैं, ये पॉलिनेशन का काम, परागण का काम करती हैं, है ना। तो ये इस तरह से काम करेगा, तो बीज हो गया। ये बीवर है, ये भी क्या इकोसिस्टम इंजीनियर है, कौन है, इकोसिस्टम इंजीनियर। तो एक बार देख लोगे तो आइडिया रहेगा आप लोगों को। और ये रहा एक सोगुआरो कैक्टस जो है सोनोरन डेजर्ट में, ये नेस्टिंग साइट उपलब्ध कराती है, जीवों को रहने के लिए प्रस्थान प्रदान करता है। तो ये प्लांट है जो क्या है, एक की स्टोन स्पीसीज के रूप में काम कर रहा है। तो इतना ही आपको याद रखना है, ये मोर देन क्या है, इनफ है, डन है। अब मैं इसको लिखा दूँ, समझ तो गए होगे, ऐसा तो नहीं कीस्टोन ही भूल गए हो शुरू से ही, इतने सारे एग्जाम्पल में पता लगे कीस्टोन ही नहीं याद है। कीस्टोन का मतलब क्या? ऐसी स्पीसीज जिनका उनकी संख्या की तुलना में प्रभाव क्या होता है, ज्यादा होता है, उसकी महत्वता उसकी तुलना में ज्यादा होती है। डन है। तो कीस्टोन लिखो, फिर आगे वाला लिखते हैं। लिखना <coughs> सबसे पहले कीस्टोन स्पीसीज, ऐसी प्रजाति, ऐसी प्रजाति जिसका, ऐसी प्रजाति जिसका उसकी जनसंख्या एवं जैव भार की तुलना में, जिसका उसकी जनसंख्या एवं जैव भार की तुलना में, जैव भार की तुलना में अपने समुदाय की तुलना में अपने समुदाय पर व्यापक प्रभाव होता है, कीस्टोन स्पीसीज कहलाती है। इनकी अनुपस्थिति में, इनकी अनुपस्थिति में, इनकी अनुपस्थिति में पारिस्थितिकी तंत्र ध्वस्त हो सकता है। आगे लिखना, ये विभिन्न प्रजातियों को, ये विभिन्न प्रजातियों को संसाधन उपलब्ध करवाकर, विभिन्न प्रजातियों को संसाधन उपलब्ध कराकर, ब्रैकेट में क्या लिखोगे? प्रे। क्या लिखोगे? प्रे। ये नीचे लिखा देखो, प्रे, या अन्य प्रजातियों की संख्या को नियंत्रित कर कर, या अन्य प्रजातियों की संख्या को नियंत्रित कर, या अन्य प्रजातियों की संख्या को नियंत्रित कर, ब्रैकेट में लिखना प्रीडेटर, ये लिखा ऊपर प्रीडेटर, या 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 अपने आसपास के, या अपने आसपास के भूदृश्य को, लैंडस्केप को, या अपने आसपास के भूदृश्य या आवास को परिवर्तित, आवास को परिवर्तित या संतुलित, मॉडिफाई या मेंटेन, संतुलित संतुलित करके ब्रैकेट में लिखना इकोसिस्टम इंजीनियर, ब्रैकेट में क्या लिखोगे? इकोसिस्टम इंजीनियर नियंत्रण कर, है ना, पारिस्थितिकी तंत्र को संतुलित बनाए, पारिस्थितिकी तंत्र को संतुलित बनाए रखती हैं, पारिस्थितिकी तंत्र को संतुलित बनाए रखती हैं। सही है, ठीक है। अब इसके नीचे वो वाला चार्ट बना लेना जो हमने पहले बनाया था, याद है, ये वाला टाइप्स ऑफ कीस्टोन स्पीसीज, जल्दी से लिख लो, वो सभी लिखा ही है हमने वैसे, फिर भी एक बार आपको आइडिया रहेगा। हाँ, म्यूचुअलिस्ट लिख लेना यहाँ पर, ये देखो ना, ये वाला देखो, ये रहा, ये जो हमने लिखा है इन्हीं सबको हमने कहाँ लिखा है, यहाँ पर, है ना, म्यूचुअलिस्ट, यहाँ पर म्यूचुअलिज्म के जगह म्यूचुअलिस्ट लिख लो। कौन सी है, म्यूचुअलिस्ट होगी, प्रीडेटर होगी, प्री प्रे होगी, इकोसिस्टम इंजीनियर्स हो गए। सही है। अब लिखो उदाहरण, अब क्या लिखो इसके एग्जाम्पल। तो एग्जाम्पल में सबसे पहले लिखना कैल्प, नंबर एक, कैल्प फॉरेस्ट में, कैल्प फॉरेस्ट में सी ओटर, ये रहा, कैल्प फॉरेस्ट में सी ओटर लिख लोगे, कैल्प वनों में सी ओटर, ठीक है, दूसरा एग्जाम्पल लिखो। दूसरा एग्जाम्पल कौन सा था बताओ, कौन सा था? स्टारफिश, स्टारफिश। तीसरा सवाना में हाथी, सवाना क्षेत्र में हाथी, सवाना क्षेत्र में हाथी। फिर लिखना इसके बाद क्या था? शार्क या tiger shark, shark S H A R K shark, मछली है, टाइगर शार्क। फिर लिखना प्रेरीज घास के मैदान में, प्रेरीज घास के मैदान में, प्रेरी डॉग, सही है। फिर क्या लिखोगे? शीतोष्ण क्षेत्रों में भेड़िया, आगे लिख सकते हो, लिखना हो तो ये वाला wolf and elk, wolves and elk, है ना। फिर हमारा कौन सा एक और रह गया था यहाँ पर, देखो प्रेरी डॉग हो गया, बीवर रह गया, लिखो beaver, beaver, B E A V E R, beaver है। ये डाइवर्स इनका है पूरा का पूरा, वैसे उधर की साइड में आपका क्या नाम है, अमेरिका की साइड में, लेकिन इसको हमें जाना नहीं है, वेटलैंड्स में भी मिलता है, हमें बस इतना याद रखना है बीवर, सही है। ये पूरा का पूरा इसकी डिटेलिंग है यहाँ पर, कहाँ मिलता है क्या है, लेकिन वो एक नाम याद रखना है आपको, इतना डिटेल में जाने की जरूरत है। बीवर बस इतना ही आएगा, बीवर वो भी आ गया तो पहले वाले बहुत बड़े बड़े हैवी वेट कैंडिडेट हैं, ठीक है। इसका नंबर क्या है, थोड़ा लास्ट में है, डन। फिर आप लिखोगे बी, मधुमक्खियां, मधुमक्खियां बी, ये क्या करती हैं, सामने लिख लेना पॉलिनेशन, परागण। बीज क्या करती हैं, पॉलिनेशन। फिर लिखना humming bird, H U double M I N G, humming, फिर B I R D bird. फिर गिद्ध भी लिख सकते हो, सही। तो ये सारा का सारा आपका कौन सा हो गया, की स्टोन स्पीसीज, सही है। अब कैल्प फॉरेस्ट के बारे में लिखना है, हैं? हाँ वो तो है ही, जो भी प्रीडेटर हैं बड़े वाले वो तो है ही है। जैसे जब भेड़िया आ गया तो लॉयन वगैरह तो है ही है, सही है। टाइगर हो गया, लॉयन हो गया, अब तो कितने भी करते जाओ आपको समझ में आ गया होगा, सही है। चलो ये बात सबको समझ में आई। इसके बाद देखना दूसरी स्पीसीज लिखो, इंडिकेटर स्पीसीज, सूचक प्रजातियाँ। अच्छा कैल्प फॉरेस्ट रह गया, इसको क्या करें, यही लिख लें, लिख लो इसको भी, लिखो कैल्प फॉरेस्ट। क्या लिखोगे, कैल्प फॉरेस्ट। हाँ कैल्प वन लिख लो ना, कैल्प वन, इनको कैल्प ही कहा जाता है। के क्या को ऐसे, इसको लिखते ऐसे हैं, देखो कैल्प को यूँ, कैल्प, सही। हम्म हट जाए, कहाँ जाए, सही। ये हुआ लिखना पहला है ये,
तो नंबरिंग करके लिख।
हाँ नंबरिंग पॉइंट वाइज। ये ठंडे क्षेत्रों में, ये ठंडे क्षेत्रों में, ठंडे क्षेत्रों में ब्रैकेट में लिख लेना शीतोष्ण एवं आर्कटिक क्षेत्र। ये ठंडे क्षेत्रों में तटों के समीप, तटों के समीप छिछले जल में, तटों के समीप छिछले जल में पाए जाने वाले भूरे ब्राउन मैक्रो एल्गी हैं, ब्राउन मैक्रो एल्गी हैं, विशाल शैवाल हैं, भूरे मैक्रो एल्गी हैं, ब्राउन मैक्रो एल्गी हैं, भूरे क्या बताया था अभी, भूरे विशाल शैवाल हैं। इसको आप किसमें लिखो, इंग्लिश में ही लिखो इसको, उसको देवनागरी में कर लो मैक्रो। सही। अब इसको वृहत शैवाल लिखना अजीब सा लगेगा, नहीं, इनको क्या बोला जाता है, मैक्रो एल्गी बोला जाता है। डन है। इसके बाद लिखना ये जैव विविधता के, ये लिखना ये जैव विविधता के केंद्र हैं। हाँ दूसरा, ये जैव विविधता के केंद्र हैं, दूसरा, तीसरा, ये इकोसिस्टम इंजीनियर्स हैं, इकोसिस्टम इंजीनियर हैं, अर्थात कि क्या करते हैं, इनके जो आसपास का जो आवास है वहाँ पर जो भी समुदाय रहते हैं उनके लिए उस आवास को सही बनाए रखते हैं, स्वच्छ बनाए रखने में भूमिका निभाते हैं। कौन? कैल्प फॉरेस्ट। ठीक है, तीसरा लिखना, ये अपवाद स्वरूप, ये अपवाद स्वरूप उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में, ये अपवाद स्वरूप, अगला पॉइंट है, ये अपवाद स्वरूप उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में गैलापागोस मेराइन रिजर्व में, ये गैलापागोस मेराइन रिजर्व में देखने को मिलते हैं, रिजर्व में देखने को मिलते हैं ये वाला। ठीक है, लिखना, इनमें से अधिकांश लैमिनेरिया वर्ग से संबंधित हैं। ये रहा लैमिनेरिया, एक काम करो यहाँ लिखा होगा, हाँ, ये रहा लैमिनेरिया, सॉरी लैमिनेरिया वर्ग से संबंधित है। ठीक है, लिखना, इनकी लंबाई 150 फीट तक हो सकती है। फिर आगे लिखना, ये अगली लाइन से 50 से 150 फीट की गहराई तक पाए जाते हैं। 49 टू 130 फीट है, 50 से 150 मान लो, 50 से 150 फीट की गहराई तक देखने को मिलते हैं या पाए जाते हैं। ठीक है, आगे लिख सकते हो, लिखना हो तो लिखना कि सी अर्चिन, सी अर्चिन ये लिखा, सी अर्चिन सी अर्चिन्स का समूह का समूह एक दिन में तीस फीट तक, सॉरी एक महीने में तीस फीट तक समाप्त कर सकता है, इन्हें तीस फीट तक समाप्त कर सकता है। इसलिए सी अर्चिन की संख्या को नियंत्रित करने वाला, इसलिए सी अर्चिन्स की संख्या को नियंत्रित करने वाला सी ऑटर, सी ऑटर यहाँ एक की स्टोन स्पीसीज की भूमिका निभाता है। की संख्या को नियंत्रित करने वाला सी ऑटर यहाँ की स्टोन स्पीसीज की भूमिका निभाता है। हाँ, सी ऑटर लिखा था ना हमने, ये रहा, सही है। अब वो बायोडायवर्सिटी का केंद्र क्यों है ये तो आप समझ ही गए होंगे, सही। और दूसरी बात, ये उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में क्यों नहीं पाए जाते हैं? क्योंकि वहाँ पर न्यूट्रिएंट्स की मात्रा कम पाई जाती है। गर्म जल में न्यूट्रिएंट्स क्या होते हैं? कम होते हैं। तो न्यूट्रिएंट्स कम है इसलिए वहाँ नहीं देखने को मिलते हैं। डन है। तो ठंडे जल में न्यूट्रिएंट्स की मात्रा पर्याप्त मात्रा में होती है, इसलिए ये वहाँ पाए जाते हैं। ठीक है, अपवेलिंग के क्षेत्रों से भी जुड़े होते हैं। डन। तो ये सारा का सारा आपका हो गया इसको। बाकी इसको आगे देखेंगे जब हम पढ़ेंगे ग्लोबल वार्मिंग का क्या क्या प्रभाव पड़ता है। तो थोड़ा यहाँ देखते हैं, थोड़ा वहाँ देखेंगे तो चीजें ज्यादा मिक्स नहीं होंगी माइंड में। डन है। एरिया लिखा है ना, आर्कटिक और किस कौन से क्षेत्र में? टेम्परेट क्षेत्र में, पहली लाइन में लिखा है देखो। हाँ ठीक है ना। <laughs> तो जब आगे जब इसको पढ़ेंगे, डिस्ट्रक्शन क्लाइमेट चेंज पढ़ेंगे ना, तब इसका डिस्ट्रीब्यूशन बना लेंगे पूरा मैप पे। अगर मैं बनाऊँ तो ये इस तरह से बना सकते हैं इसको, ऐसा नहीं है कि नहीं बनेगा। अगर मैं इसको क्या करूँ, अगर मैं ले आऊँ तो ये कहाँ मिलेंगे? इस तट पे दिखेंगे यहाँ पर। फिर ये इस क्षेत्र में न्यू फाउंडलैंड के पास ऊपर के जहाँ पर लेब्राडोर की ठंडी जलधारा आती है वहाँ देखने को मिलेगा। सही है। अगर मैं इसको साउथ अमेरिका में देखूँ तो क्या करूँगा, साउथ अमेरिका में क्या होगा? यहाँ पर इन क्षेत्रों में क्या करने को, देखने को मिलेगा? क्योंकि यहाँ पर ठंडी जलधारा बेंगुला की, सॉरी बेंगुला नहीं, हम्बोल्ट की ठंडी जलधारा, ठीक है। इसके अलावा अगर मैं अफ्रीका में देखूँगा तो अफ्रीका में मुझे नहीं लगता कि आपको कहीं भी देखने को मिलेगा, सिर्फ इस तट पर, यहाँ दक्षिण में, यहाँ पर आपको साउथ अफ्रीका के तट के पास मिल जाएगा। अगर मैं यूरो इसकी ऑस्ट्रेलिया की बात करूँगा तो ऑस्ट्रेलिया में देखो, तो ऑस्ट्रेलिया में यहाँ से लेकर ठंडी जलधारा है, ये पूरे के पूरे इस तट पर आपको देखने को मिल जाएगा, सही है। अगर आप इधर जाओगे किधर, ये यूरेशिया की साइड में, यूरो सॉरी एशिया की साइड में, यहाँ पर यूँ, तो यहाँ पर आपका जापान है, तो ये पूरे के पूरे तट के पास आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको जापान के तटों तक देखने को मिलेगा। तो पूरा का पूरा ये इलाका एल्यूशन द्वीपों के पास देखने को मिल जाएगा। डन है। तो ये सारे के सारे इलाके कैसे हैं? टेम्परेट हैं या कैसे हैं? आर्कटिक है। डन है। चलूं तो ये इसका डिस्ट्रीब्यूशन होगा, जनरलाइज फॉर्म में हम ऐसे देख सकते हैं। डन। अब आगे कौन सी थी? इंडिकेटर स्पीसीज, सूचक प्रजातियाँ। लिखो इंडिकेटर स्पीसीज, क्या लिखना है? इंडिकेटर स्पीसीज, सही है। कौन सी? इंडिकेटर स्पीसीज या सूचक प्रजातियाँ। अब आओ सूचक प्रजातियाँ, देखो नाम क्या है, इट मीन्स ये क्या कर रही हैं, इंडिकेट कर रही हैं, और सूचक मतलब सूचना दे रही हैं। तो मैं आगे लाइन जोड़ूं, ऐसी प्रजातियाँ जो अपने पर्यावरण की स्थिति के बारे में जानकारी देती हैं, ऐसी प्रजातियाँ जो अपने किसके बारे में, पर्यावरण के बारे में सूचना देती हैं, उनको क्या बोला जाता है? सूचक प्रजाति, इंडिकेटर स्पीसीज। लेकिन पर्यावरण की क्या सूचना देती हैं? उसकी क्वालिटी के बारे में सूचना देती हैं कि आपके जो आसपास का एटमॉस्फेयर है उसकी क्या क्वालिटी है, अच्छा है या बुरा है, उसमें पॉल्यूशन का लेवल क्या है, सॉइल एसिडिक हो गई है या कैसी हो गई है, हैवी मेटल्स हैं या नहीं है, उन सब की जब कोई सूचना देता है स्पीसीज तो उसे क्या बोलते हैं? इंडिकेटर स्पीसीज। समझ में आया? सबसे बेस्ट एग्जांपल इसका क्या? लाइकेन एंड मोसेस। क्या? लाइकेन और मॉस। जहाँ पर भी लाइकेन मॉस होती हैं ये किसकी सूचना देंगी?
ये सल्फर के ऑक्साइड और नाइट्रोजन के ऑक्साइड के पोल्यूशन की आपको जानकारी देती हैं। जहां पर नाइट्रोजन और सल्फर का पोल्यूशन होगा धीरे धीरे गायब होना शुरू हो जाती हैं। सही है। तो किसके, अगर इनकी अनुपस्थिति है तो आपको किसकी सूचना मिल गई कि वायुमंडल में, एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन के ऑक्साइड और सल्फर के ऑक्साइड का कंटेंट क्या हो चुका है, बढ़ गया है। सही है। तो इसने आपको सूचना दी किसके बारे में, एनवायरमेंट की कंडीशन के बारे में। सही है। दूसरा एग्जाम्पल, मेंढक, फ्रॉग। फ्रॉग की स्किन बहुत पतली होती है। क्या होती है? बहुत पतली स्किन होती है। अगर जिस जल में वो रह रहा है वहां पर अगर पॉल्यूटेंट ज्यादा है तो वो उसकी स्किन में से क्या हो जाएंगे, उसके अंदर चले जाएंगे और इनकी संख्या धीरे धीरे क्या होने लगेगी, कम होने लगेगी। तो आपको पता लग जाएगा कि इस जल की गुणवत्ता क्या है, खराब है। सही है। इसी तरह से कई सारी और प्रजातियां, एसिडिक सॉइल के बारे में जानकारी मिलती है मॉसेस से कि अगर एसिडिक सॉइल है तो वहां मॉसेस आपको दिख जाएंगी, तो उससे आपको क्या मिलता है, जानकारी मिलती है आसपास के एनवायरमेंट के कंडीशन के। मॉसेस होती हैं, तुम्हें समझाऊंगा आगे जाके मॉसेस क्या है, पूरा उसका डायग्राम बनाना पड़ेगा। अभी एक बार इतना लिख लो कि मॉसेस होती हैं, लाइकेन और मॉसेस होते हैं छोटे छोटे, ठीक है, जैसे काई है ना, काई देखी होगी आपने, बस वो उसी टाइप का होता है, ठीक है। तो ये सारा का सारा आपका क्या होगा, इंडिकेटर स्पीसीज होगा। तो इसके भी हम एग्जाम्पल लिखते हैं, इसकी परिभाषा लिखते हैं, फिर और समझाता हूं इसको, ठीक है। लिखो, लिखना, इन्हें बायो इंडिकेटर्स भी कहा जाता है, इन्हें बायो इंडिकेटर्स या जैव सूचक भी कहा जाता है, इन्हें बायो इंडिकेटर्स या जैव सूचक भी कहा जाता है, ठीक है। बायो इंडिकेटर या जैव सूचक भी कहा जाता है। देखना अब इस डायग्राम को देखो आप, देखो इसे बोलते हैं बुशी लाइकेन, झाड़ीनुमा लाइकेन। इसको क्या चाहिए, need really clean air, clean air होगी तभी ये आपको नजर आएगी, अदरवाइज ये नजर नहीं आएगी। दूसरा देखो, leafy lichen can survive a small amount of air pollution, अगर थोड़ी बहुत मात्रा में पोल्यूशन है तो आपको ये वाली भी नजर आ जाएगी, लेकिन अगर पोल्यूशन और बढ़ गया तो उसे बोलते हैं क्रस्टी लाइकेन, मतलब क्रस्ट के साथ चिपकी हुई crusty lichen can survive in more pollutant air. और अगर पोल्यूशन का लेवल नाइट्रोजन और सल्फर के ऑक्साइड का बहुत ज्यादा बढ़ गया तो no lichen, air is heavily polluted with sulphur dioxide, तो आपको कोई भी लाइकेन नजर नहीं आएगी। इट मीन्स क्या, जहां पर अगर पहले पर्यावरणविदों को लाइकेन दिख रही थी और अब वहां से लाइकेन धीरे धीरे समाप्त हो गई है, तो उसे क्या लगेगा, वो किस चीज का अंदाजा लगाएगा कि एयर पोल्यूशन बढ़ रहा है, नाइट्रोजन के और सल्फर के ऑक्साइड क्या हो गए हैं, बढ़ गए हैं।
समझ में? तो लाइकेन थी, धीरे धीरे क्या हो गई, और इसका टाइप भी चेंज हो रहा है। इसी तरह मॉसेस भी इसी तरह का काम करते हैं। अब तो पूरा क्लियर हो गया होगा। तो मैं जो इस ये देखना है कि हाँ पहले लाइकेन थी, अब नहीं है, इट मीन्स क्या हो रहा है, एयर पोल्यूशन है, बढ़ रहा है। डन, चलो लिखो आगे। ऐसी प्रजाति, ऐसी प्रजाति जो, जो किसी पर्यावरण की, जो किसी पर्यावरण की विशेषताओं या उसकी स्थिति को परिभाषित करती हैं, या उसकी स्थिति को परिभाषित करती हैं, सूचक प्रजातियाँ कहलाती हैं, इंडिकेटर स्पीसीज कहलाती हैं। देखना आगे, ये किसी क्षेत्र की सर्वाधिक संवेदनशील, ये किसी क्षेत्र की सर्वाधिक संवेदनशील प्रजातियाँ होती हैं, ये किसी क्षेत्र की सर्वाधिक संवेदनशील प्रजातियाँ होती हैं जो कभी-कभी, जो कभी-कभी पर्यावरणीय समस्या की, जो कभी-कभी पर्यावरणीय समस्या की पूर्व चेतावनी, जो कभी-कभी पर्यावरणीय समस्या की पूर्व चेतावनी देती हैं, पूर्व चेतावनी देती हैं। अब एग्जाम्पल लिखना, सबसे पहला लिखना लाइकेन एंड मॉस लिखना, ये वायु प्रदूषण के प्रति एवं मॉस लिखना, लाइकेन वायु प्रदूषण के प्रति संवेदनशील होते हैं, ये वायु प्रदूषण के प्रति संवेदनशील होते हैं, इनकी समाप्ति, इनकी समाप्ति सल्फर एवं नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स, सल्फर एवं नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स की उपस्थिति को दर्शाती है, की उपस्थिति को दर्शाती है, सही है, को दर्शाती है, सही है। इसके अलावा दूसरा लिखना मे फ्लाइज और स्टोन फ्लाइज। दूसरा क्या है, ये लिखा देखो कौन सा है, मे फ्लाइज एंड और स्टोन फ्लाइज, दोनों एक ही हैं, मे फ्लाइज और स्टोन फ्लाइज इंसेक्ट्स हैं। ये जल की शुद्धता को बताते हैं। जल में ऑक्सीजन की लिखना, जल में ऑक्सीजन की, ऑक्सीजन की मात्रा को, ऑक्सीजन की मात्रा के प्रति संवेदनशील है। फिर लिखना अगला फ्रॉग, मेंढक, मेंढक, आगे लिख सकते हो जल की गुणवत्ता। फिर लिखना शैवाल प्रस्फुटन, एल्गल ब्लूम, सही है, कौन सा, शैवाल प्रस्फुटन कब होता है ये, सुपोषण की स्थिति में। कब होता है, सुपोषण की स्थिति में। तो ये किसको बताएगा, जल की गुणवत्ता को, जल की गुणवत्ता को, वाटर क्वालिटी को बताएगा। हाँ, ये आगे सुपोषण लिख लो ब्रैकेट में, आगे पूरा टॉपिक पढ़ना है हमें सुपोषण का। जल में पोषक तत्वों की मात्रा को बताता है, क्या बताता है, जल में, जल में पोषक तत्वों की, पोषक तत्वों की अधिकता, अधिकता जल में पोषक तत्वों की क्या होती है? अधिकता होती है तो एल्गी बढ़ने लगते हैं, शैवाल बताऊँगा आगे, शैवाल प्रस्फुटन हो जाता है। आगे पूरा टॉपिक इसी पे चलेगा एक, शैवाल प्रस्फुटन पे। जो मैंने बताया था ना पुडुचेरी के पास, तो वो यही है, तो उसको हम आगे देख लेंगे। डन है? तो ये सारे के सारे आपके क्या, हाँ आगे लिख लो, mosses, mosses acidic soil, M O dash लग लेना, एसिडिक सॉइल, अम्लीय मृदा। चलो ये है तो इट मीन्स क्या होगा, सॉइल कैसी होगी, एसिडिक, क्योंकि बहुत सारे अम्ल स्रावित करती हैं ये, क्या करती हैं, अम्ल, बाइकार्बोनेट अम्ल होते हैं, उनको ये रिलीज करते हैं लाइकेन और ये दोनों। तो जहाँ पर ये होंगे इट मीन्स ऑलरेडी पता है कि क्या होगा, मिट्टी में एसिड्स हैं। डन। तो ये आपका कौन सा हो गया, इंडिकेटर स्पीसीज हो गया। डन है। इसके बाद लिखना इंडिकेटर स्पीसीज के बाद इनवेजिव एलियन स्पीसीज, कौन सा आएगा, IAS, क्या आएगा, IAS, invasive alien species, सही है। इनवेजिव एलियन स्पीसीज की हिंदी क्या होगी, एक सेकंड, इनको क्या बोलेंगे, विदेशी आक्रामक प्रजातियाँ। हाँ, उसको मैं आज ये समझाता हूँ, कल उस रिपोर्ट को देखेंगे, ठीक है। आज बेसिक लेते हैं, कल पूरा वो उस रिपोर्ट में, रिपोर्ट नहीं है वो, उसमें पूरा प्रोसेस दिया है कि इन्वेजिव एलियन स्पीसीज कैसे कैसे स्टेप बाय स्टेप स्टैब्लिश होती हैं, उसका प्रोसेस भी दिया है, फिर उनके क्या प्रभाव है वो भी दिया है, क्या करना है वो भी उस रिपोर्ट में दिया है, तो उसको फिर डिटेल में देखेंगे। आज पहले बेसिक लेते हैं, फिर कल पहुँचेंगे। आज सारी स्पीसीज पढ़ लो एक बार। देखो इन्वेजिव एलियन स्पीसीज क्या है, ऐसी प्रजातियाँ होती हैं जो क्या है, अपने प्राकृतिक आवास से बाहर हैं। क्या है, ऐसी प्रजातियाँ जो अपने प्राकृतिक आवास से या जो उनका वर्तमान में जो डिस्ट्रीब्यूशन एरिया था उससे बाहर किसी नए क्षेत्र में हो, पहली कंडीशन। इसका मतलब ये नहीं है कि उन्हें हम IAS का दर्जा दे देंगे, ये पहली कंडीशन है। दो कंडीशन है इसकी। देखो पहला क्या, वे अपने प्राकृतिक आवास क्षेत्र से कहीं पर बाहर हैं।
सही है? तो मतलब जहाँ पर उनका जो ओरिजिनल ज्योग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन जहाँ पर था, जहाँ की दशाएँ उनके अनुकूल थी और जहाँ वो नेचुरली पाई जाती हैं, वे वहाँ से नए स्थान पर पहुँच चुकी हैं। पहुँच गए नए स्थान पर। अब वो क्या हो सकता है? मानव के द्वारा होगा, या तो एक्सीडेंटली कोई ले गया, या जानबूझकर कोई सजावटी पौधे के रूप में अपने साथ ले गया, तो वो नए क्षेत्र में क्या कर चुकी हैं, पहुँच गई हैं। और वहाँ जाने के बाद वहाँ की जैव विविधता के लिए खतरा उत्पन्न कर देती हैं। तब उन्हें क्या बोला जाता है? इन्वेजिव एलियन स्पीसीज। अदरवाइज वो कैसी स्पीसीज है? विदेशी स्पीसीज है। भारत में भी तो क्या है, बहुत सारी स्पीसीज विदेशी आई हैं, नहीं आई हैं? आई हैं। क्या फ़सलें हमारी सारी भारत की हैं? नहीं। अलग अलग जगहों से अलग अलग क्या आए हैं, प्लांट्स आए और धीरे धीरे उनकी खेती होने लगी। लेकिन जब वो क्या करें, लोकल बायोडायवर्सिटी के लिए, लोगों की हेल्थ के लिए, इनके लिए खतरा उत्पन्न कर दें, थ्रेट उत्पन्न कर दें, तब उसे क्या बोला जाता है? इन्वेजिव एलियन स्पीसीज। जैसे विलायती कीकर, अभी दिखा रहा था, जूली फ्लोरा, क्या बोलते हैं उसको? जूली फ्लोरा, अभी दिखाऊँगा। तो वो जहाँ हो जाती है वहाँ किसी अन्य पौधे को होने नहीं देती है, क्योंकि उसकी पत्तियों में कुछ विशेष प्रकार का एसिड टाइप का होता है, तो वो अन्य बीजों को अपने पास अंकुरित ही नहीं होने देता। दूसरा, उसकी जड़ें इतनी गहरी जाती हैं कि 50-50 फीट से भी नीचे चली जाती हैं, तो ग्राउंड वाटर भी नीचे जाने लगता है, और उसका फैलाव इतना होता है कि आसपास कोई पौधा नहीं उगता है। तो इससे क्या होगा, जो लोकल जो स्पीसीज हैं, जो यहाँ की स्थानीय प्रजातियाँ हैं, वो धीरे धीरे क्या होने लगेंगी, समाप्त होने लगेंगी। जैसे ये दिल्ली रिज, दिल्ली रिज में क्या हुआ, जो यहाँ की जो लोकल प्रजातियाँ थी उनको धीरे धीरे किसने, इस विलायती कीकर ने धीरे धीरे उनको समाप्त करना, उनकी जगह ये खुद आ गई। अब जाके देखो आप दिल्ली रिज पे, कभी जाना ये यूनिवर्सिटी इलाके में, आगे देखना आपको सारा का सारा क्या नजर आएगा, विलायती कीकर। यहाँ दिल्ली मुखर्जी नगर के आसपास देखो, यहाँ जाओगे रास्ते में जो एक आता है जंगल टाइप का, तो उसमें देखना सारा विलायती कीकर है। उसने यहाँ की जो लोकल जो स्थानीय प्रजातियाँ थी उनको क्या कर दिया। तो ऐसी स्पीसीज क्या कहलाएँगी, इन्वेजिव एलियन स्पीसीज कहलाएँगी। इसी तरह के एक और एग्जांपल है लेंटाना कमारा। क्या है? लेंटाना कमारा। अभी न्यूज में था थोड़े दिन पहले कि जो टाइगर के जितना भी हैबिटेट है उसके बहुत बड़े क्षेत्र में ये फैल चुका है, और जिससे हो सकता है आने वाले टाइम में टाइगर की पॉपुलेशन को थ्रेट उत्पन्न हो जाए। सही है, दिखाता हूँ तुम्हें, देखो एक सेकंड रुको। इंडी
वाटर हाइजीन।
हाँ, वाटर हाइसिंथ भी था तो वो भी मैं आपको दिखाऊँगा। ऐसा हो सकता है कि मैं आपको वो ना दिखाऊं, हमारी इतनी मजाल कि हम आप लोगों को क्या ना करें, ना दिखाएँ। देखो हाँ देखो पहले नाम पढ़ा दूं, देखो ये रहा विलायती कीकर, क्या नाम है इसका? प्रोसोपिस जूलीफ्लोरा। क्या है? प्रोसोपिस जूलीफ्लोरा। ये न्यूज में है, हमेशा ही रहता है लगभग। और ये क्या इन्वेजिव है और कहां से आई है? मैक्सिको से आई है, मैक्सिकन है ये, सही है। तो मैक्सिकन ट्री स्पीसीज है जो भारत में एक्सीडेंटली आ चुकी है, ठीक है। तो देखो ये कब आई थी दिल्ली में? ब्रिटिश के द्वारा 1930 में लाया गया था, 30 के दशक में। और उसके बाद ये क्या हो गई, पूरा का पूरा फैल गई। और इसकी रूट्स कहां तक जाती हैं? 50 मीटर तक जाती हैं, जिससे ग्राउंड वाटर क्या हो रहा है, नीचे जा रहा है। दूसरी चीज जो इसकी खास क्या है, its leaf contains toxic chemicals. उसकी जो पत्तियां होती हैं उसमें क्या होते हैं, विषैले पदार्थ होते हैं, एसिड्स होते हैं, which prevent them from undergoing microbial degradation, जल्दी की विघटित भी नहीं होती। दूसरा, the tree also make it difficult for native species to germinate around, मतलब उनके आसपास जो स्थानीय प्रजातियां वो अंकुरित ही नहीं हो पाते उनके बीज, उस सॉइल को ही वो इस तरह का कर देती हैं। तो it means क्या स्थानीय प्रजातियां नहीं होंगी। तो प्रोसिपिस जूलीफ्लोरा को हम क्या कहेंगे? इन्वेजिव एलियन स्पीसीज, जो यहां की नहीं है, कहां की है? मैक्सिकन। तो मैक्सिको से भारत आई और यहां आकर यहां की बायोडायवर्सिटी को क्या पैदा कर दिया, थ्रेट उत्पन्न कर दिया। डन है। दूसरा देखो, दूसरा है लेंटाना कमारा। देखो इसको मैं दिखाता हूं आपको, ये, ये विलायती कीकर इस तरह की दिखती है, ये विलायती कीकर है, और ये है लेंटाना कमारा। और ये क्या है, झाड़ी है, ये क्या है, एक झाड़ी है। अब इसका क्या मसला है, देखो ये क्या करती है, एक तो फैली हुई देखो कितनी है, पूरा ऐसे फैल जाती है। जब फैल जाएगी तो जो दूसरी झाड़ियां वो नहीं उग पाती। दूसरा, रिसोर्स के लिए कंपटीशन हो जाता है, संसाधनों के लिए ये भी क्या करेंगी, कंपटीशन करेंगी दूसरे पौधों के साथ। तो ये इतना बढ़ जाती हैं, एक तो किसी और पौधे को फैलने का मौका नहीं देती, दूसरा संसाधनों के लिए कंपटीशन कर लेती हैं, तीसरी इसकी सबसे बड़ी बात क्या है, अगर इनको कोई शाकाहारी जीव खा ले या तो उसकी किडनी फेल हो जाएगी, या उसको वॉमिट हो जाएगी, या डायरिया हो जाएगा, तो वो इसको ज्यादा भी नहीं खा सकता, हो सकता है ज्यादा खा ले तो मर जाए, सही है। तो अब अगर शाकाहारी इसको खा नहीं सकते और दूसरे पौधे अब होने नहीं लगे, भाई उनकी जगह किसने ले ली, इसने, तो अब शाकाहारियों को भोजन की क्या हो जाएगी, कमी हो जाएगी। डन है ना। देखो इसने जगह ले ली कि दूसरे पौधों की, तो शाकाहारी जब इनको खाएंगे या तो उनकी तबीयत खराब होगी या तो उसे खाएंगे नहीं, और जब उनको भोजन नहीं मिलेगा तो उनकी संख्या कम, अब जब उनकी संख्या कम तो टाइगर की संख्या भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो टाइगर के हैबिटेट में इसका बहुत ज्यादा तेजी से प्रसार हो रहा है, जो कि एक चिंता का विषय बना हुआ है। तो न्यूज में था ये लेंटाना कमारा, समझ में आया।
और तीसरा जो तुम कह रहे थे वाटर हाइसिंथ, ये रही जलखुम्बी जिसे हम कहते हैं, पूरा का पूरा फैल जाता है जलीय निकाय के ऊपर। और इससे क्या होगा, देखो ये अगर पूरी सरफेस को ढक लेगा तो इसमें ऑक्सीजन की सप्लाई हो पाएगी? नहीं हो पाएगी। पानी गति कर पाएगा? नहीं कर पाएगा जल्दी से। तो पूरा का पूरा पानी सड़ने लगता है धीरे धीरे। और बहुत बड़ी समस्या है कौन सी? ये वाला, खासकर वेस्ट बंगाल में। ठीक है, तो ये भी एक समस्या है, तो इनको देख लेते हैं थोड़ा सा, इनकी विशेषताओं के बारे में भी देखो, पढ़ लो। लेंटेना कमारा कहाँ से आया देखो, ये तो वाटर हाइसिंथ था, ये रहा लेंटेना कमारा, ये रहा। ये ट्रॉपिकल अमेरिकन शर्ब है, झाड़ी है एक, ठीक है, उष्णकटिबंधीय अमेरिकन क्या है, झाड़ी है, जो क्या हुआ 40% टाइगर रिजर्व एरिया को घेर चुकी है। देखो इसलिए न्यूज में था, has invaded more than 40% of India tiger range. जहां पर टाइगर विचरण करता है उसके 40% एरिया को ये क्या कर चुकी है, ऑक्यूपाई कर चुकी है। और मेनली कहां पर, the Shivalik hills, central India and south western Ghat are the worst hit. सबसे ज्यादा यही प्रभावित है। शिवालिक के क्षेत्र हो गए, सेंट्रल इंडिया हो गया और दक्षिणी पश्चिमी, सॉरी दक्षिणी वेस्टर्न घाट है ना, वो वाला इलाका, ठीक है। Arriving in India as an ornamental plant in the early 1800, मतलब एक सजावटी पौधे के रूप में ये भारत में आया था और फिर इसने सब कुछ क्या कर दिया, धीरे धीरे ऑक्यूपाई कर लिया। ये पूरा का पूरा आपका क्या लेंटाना कमारा है, डन है, ट्रॉपिकल अमेरिका से आया हुआ है। पहले वाला किससे आया था? मैक्सिको से। ये किससे आया है? ट्रॉपिकल अमेरिका से, डन है। और फिर कौन सा है आपका वाटर हाइसिंथ, ये कहां से आया है देखो, ये साउथ एशिया और सब में फैला हुआ है, ये बताया हुआ है कि कहां कहां फैला, पूरा का पूरा साउथ एशिया इंक्लूडिंग इंडिया में फैला। और ये साउथ अमेरिका से आया है, ये भी ब्रिटिश के द्वारा सजावटी पौधे के रूप में लाया गया था। कहां से आया है? साउथ अमेरिका से। अब पूरे के पूरे जलीय निकायों को क्या कह रहा है, पूरा भर देता है, डन है। तो ये तीन तो आपको हरदम याद होने चाहिए। कौन कौन से? प्रोसोपिस जूलीफ्लोरा, दूसरा lantana camara, third one water water hyacinth. इसके अलावा भी और भी हैं जो मैं आपको बताऊंगा, डन है। ये सब क्या है? इनवेजिव एलियन स्पीसीज, जो मूल रूप से भारत की नहीं है, भारत आई एक्सीडेंटली ले आए लोग या सजावटी पौधों के रूप में ले आए, लेकिन यहां आकर यहां की बायोडायवर्सिटी को इसने थ्रेट उत्पन्न कर दिया, लोगों की हेल्थ को भी इससे थ्रेट उत्पन्न हो सकता है, यहाँ की आर्थिक गतिविधियों को भी इससे थ्रेट उत्पन्न हो सकता है, डन है। चलो, तो ये होता है इन्वेजिव एलियन। तो सभी alien species invasive alien species नहीं है, अर्थात सभी विदेशी प्रजातियां इन्वेजिव नहीं होती हैं, डन है। हाँ या ना? चलो, थके थके क्यों लग रहे हो? घबराओ नहीं, धीरे धीरे समझेंगे। देखो ना कितनी सारी चीजें, इन्हीं से क्वेश्चन था। अब देखो ये वाला, अब आप सोचते हो कि क्वेश्चन आया कहां से, क्वेश्चन आना कहां से है? जो लोग आपके आसपास चलता है वहीं से तो आएगा। एक सेकंड रुकना, ये रहा, ये रहा देखो, Why is a plant called Prosopis juliflora often mentioned in the news? ये न्यूज में क्या है? क्या कोई टफ क्वेश्चन है क्या? मैंने आपको पहले दिन का यूपीएससी टफ क्वेश्चन नहीं देता है, ठीक ठीक एवरेज क्वेश्चन देता है। आपने पढ़ा है, इसको ऑप्शन देखना। पहले वाले में जब हमने देखा था कोई ऑप्शन टफ था क्या? थोड़ा सा नॉलेज है, ठीक ठाक पढ़ा है, सीधा सीधा इनमें से अलग नजर आ रहा है ये वाला क्वेश्चन, कम्युनिटी का एनवायरमेंट के साथ रिलेशन। इस वाले में देखो नाम दिया है, आगे देखो, its extract is widely used in cosmetic, कि कॉस्मेटिक में यूज होता है, क्या इसलिए न्यूज में है? नहीं। फिर it tend to reduce the biodiversity in the area in which it grow, कि जिस एरिया में ये उगता है वहाँ पर बायोडायवर्सिटी को कम कर देता है। तीसरा, its extract is used in the synthesis of pesticide, pesticide में यूज होता है। चौथा, नन ऑफ द अबव। अब बताओ किस लिए यूज है? कि जहाँ ये रहता है वहाँ बायोडायवर्सिटी को कम कर देता है। दिल्ली में बहुत न्यूज में था तभी ये कि भाई इसके लिए हटाने के लिए एक विशेष अभियान चलाया गया था। सही कह रहा हूं? तो घबराने की जरूरत नहीं है, आसपास से ही रहता है, न्यूज़पेपर पढ़ते रहो, ये सब होता जाएगा, सब चीजें समझ में आएँगी। बस आपको पता होना चाहिए कंसेप्ट तो पीछे क्या है कि इन्वेजिव एलियन स्पीसीज का ही एक बात डन है। अब वो क्या करेगा, वर्तमान में जो इस तरह का ट्रेंड है उसमें वो इन्वेजिव एलियन स्पीसीज को के कुछ कंसेप्ट को जोड़ेगा, प्लस क्या करेगा, प्रोसोपिस जूलीफ्लोरा को उसके साथ जोड़ देगा। उसमें से एक ऑप्शन ये भी होगा, सही है। दो या और तीन ऑप्शन क्या करेगा, वो इन्वेजिव एलियन स्पीसीज से निकाल के देगा कि ये विदेशी प्रजातियाँ होती हैं, ये अपने प्राकृतिक आवास क्षेत्र से बाहर होती हैं, ये स्थानीय प्रजाति को क्या करती हैं, उनके लिए थ्रेट उत्पन्न, खतरा उत्पन्न कर देती हैं। चौथा ऑप्शन ले लेगा प्रोसिपस जूलीफ्लोरा भी एक क्या है, इन्वेजिव एलियन स्पीसीज है, फिर बना देगा एक दो सही है, दो तीन सही है, चारों सही है, डन है, या दो युगम सही है, तीनों सही है, चारों सही है, जो मर्जी बनाओ, आपको नॉलेज होना चाहिए। डन है, लिखा दूँ अब आगे, लिखो क्या लिखा था मैंने यहाँ पर, कहाँ तक लिखा बताओ,
नहीं।
लिखा नहीं कुछ भी, लिखो। ऐसी प्रजातियाँ जो, ऐसी प्रजातियाँ या प्रजाति जो अपने प्राकृतिक आवास, जो अपने प्राकृतिक आवास या वर्तमान वितरण क्षेत्र से, वर्तमान वितरण या भौगोलिक वितरण क्षेत्र से, कुछ भी लिख लो, वर्तमान वितरण क्षेत्र से बाहर नए क्षेत्रों में पाई जाती हैं, से बाहर नए क्षेत्रों में पाई जाती हैं, और इन नए क्षेत्रों की, और इन नए क्षेत्रों की जैव विविधता के लिए, और इन नए क्षेत्रों की जैव विविधता के लिए खतरा उत्पन्न करती हैं, खतरा उत्पन्न करती हैं, IAS कहलाती हैं, IAS कहलाती हैं, IAS कहलाती हैं। डन है, सही। अब इसके क्या करने हैं, हमें एग्जाम्पल लिखने हैं, तो उदाहरण लिखो। सबसे पहला क्या होगा, विलायती कीकर या प्रोसोपिस जूलीफ्लोरा। लिखते जाना नाम इनके, वैज्ञानिक नाम क्या है यहाँ है, देखो ये रहा विलायती कीकर, प्रोसोपिस जूलीफ्लोरा, दोनों दोनों, हाँ ये साइंटिफिक नहीं, ये याद रखना है आपको, देखो पूछा ना उसने, ठीक है। आगे लिखना, मूल रूप से मैक्सिकन पौधा, मूल रूप से मैक्सिकन पौधा। फिर लिखना ब्रिटिश द्वारा, ब्रिटिश द्वारा 1930 के दशक में दिल्ली में लाया गया, ब्रिटिश के द्वारा 1930 के दशक में दिल्ली में लाया गया, ठीक है। आगे लिखना, जड़ें 50 मीटर तक गहरी, जड़ें 50 मीटर तक गहरी, जिससे भौम जल का, जिससे भौम जल स्तर गिर रहा है, जिससे भौम जल स्तर गिर रहा है। पॉइंट वाइज लिखते जाओ। अगला, यह अपने आसपास, यह अपने आसपास, यह अपने आसपास स्थानीय प्रजातियों, स्थानीय प्रजातियों, यह अपने आसपास स्थानीय प्रजातियों के पौधों को उगने नहीं देता, जर्मिनेट नहीं होने देता।
सही है, बहुत है इतना। अगला लिखो लेंटाना कमारा। दूसरा एग्जाम्पल कौन सा है? लेंटाना कमारा, ये लिखा, लिख लिया लेंटाना कमारा। लिखना यह एक उष्णकटिबंधीय है, यह एक उष्णकटिबंधीय है, उष्णकटिबंधीय अमेरिकन झाड़ी है जिसने भारत के टाइगर रेंज, जिसने भारत के टाइगर रेंज, जिसने भारत के टाइगर रेंज के 40% को अतिक्रमित कर लिया है, अतिक्रमित कर लिया है। मुख्यतः या मुख्य रूप से, मुख्य रूप से शिवालिक पहाड़ियां, मुख्य रूप से शिवालिक पहाड़ियां, कॉमा मध्य भारत, सेंट्रल इंडिया एवं दक्षिणी पश्चिमी घाट। कहाँ से लिया था? मुख्यतः से शुरू किया था, मुख्य,
मुख्य रूप से शिवालिक।
आ, यह मुख्य रूप से हाँ सेंट्रल एशिया साउथ वेस्टर्न क्षेत्रों में, क्षेत्र दक्षिणी पश्चिम, दक्षिणी पश्चिमी घाट, दक्षिणी फिर पश्चिमी घाट, साउदर्न वेस्टर्न घाट में प्रसारित हुई है या फैली है। ठीक है, इसके बाद हमने क्या लिखा? लिखना यह भारत में, भारत में सजावटी पौधे के रूप में, भारत में सजावटी पौधे के रूप में आया था।
लिखना यह यह उच्च तापमान एवं आर्द्रता को सहन कर सकता है। यह उच्च तापमान एवं आर्द्रता को सहन कर सकता है। ठीक है, लिखना इस प्रजाति के द्वारा भारत के लगभग, इस प्रजाति के द्वारा भारत के लगभग तीस हजार वनीय क्षेत्र को खतरा उत्पन्न हो गया है। तीस हजार वर्ग किलोमीटर वनीय क्षेत्र को खतरा उत्पन्न हो गया है। ठीक है, इसकी वजह से या इसके कारण, इसके कारण जंगली शाकाहारी, जंगली शाकाहारी जीवों को भोजन की कमी, भोजन की कमी हो जाती है, जिसके कारण उनकी संख्या कम होने लगती है। परिणाम स्वरूप मांसाहारियों, परिणाम स्वरूप मांसाहारियों जैसे टाइगर को भी भोजन की कमी होने लगती है। सही है, ठीक ना। इसकी पत्तियाँ, इसकी पत्तियाँ शाकाहारी जंतुओं में विभिन्न प्रकार की एलर्जी पैदा करती हैं।
ठीक है, बाकी तो जोड़ लोगे कहानी। शाकाहारी जंतुओं में एलर्जी पैदा करती हैं, एलर्जी उत्पन्न करती हैं, ज्यादा खाने पर मृत्यु भी हो सकती है, सही है ना। लीवर फेल हो सकता है, ये देखो लिखा, डायरिया हो सकता है, लीवर फेलियर हो सकता है, डेथ भी हो सकती है। तो वो बेचारे इसको तो खा नहीं पाएँगे, और कुछ बचा नहीं है। तो टाइगर रेंज में ऐसा होना बहुत दिक्कत की बात है, ठीक है। तो इसलिए न्यूज में था ये, सही है। तो हो गया क्लियर, आगे चलो। अब कौन सा हो जाएगा, वाइटर हाई, वाटर हाइसिंथ लिखो, वाटर हाइसिंथ या जलकुंभी, ये रहा जलकुंभी, क्या बोलते हैं, जलकुंभी या कुंभी है, क्या होता है क्या, चलो जो भी है आप लिख लेना। ऐसे होगा जल कुंभी, ऐसे कुछ ऐसे ही होगा, ठीक है, जलकुंभी। इसका नाम भी लिख लेना, साइंटिफिक नेम मुश्किल है इसका पूछे, काफी बड़ा नाम है इसलिए नहीं पूछेगा। जलकुंभी या वाटर हाइसिंथ याद रखना, कई बार वो क्या करता है, जलकुंभी ना देके सीधा क्या कर देगा, वाटर हाइसिंथ कर देगा, सही। लिखाऊं इसमें, लिखना, यह एक एक्वेटिक वीड है, जलीय खरपतवार है। ये क्या है, एक एक्वेटिक वीड है, जलीय एक्वेटिक वीड, वीड मतलब खरपतवार। लिखना, ब्रिटिश काल में, दूसरा पॉइंट, ब्रिटिश काल में सजावटी पौधे के रूप में, ब्रिटिश काल में सजावटी पौधे के रूप में दक्षिणी अमेरिका से भारत पहुँचा, ठीक है। अगला लिखना, थोड़ा सा ये भी लिख लो, जल की सतह पर तैरता रहता है, फ्लोटिंग एक्वेटिक प्लांट है ये, क्या है, फ्लोटिंग एक्वेटिक प्लांट है, तैरता रहता है उसके ऊपर।
फ्लोटिंग एक्वेटिक प्लांट है। यूपीएससी का आजकल कोई पता ही नहीं लगता है, वो क्या करता है, इतनी सी चीज से निकाल लेता है। जैसे एक बार क्वेश्चन आया था कि हाथियों के झुंड को फीमेल लीड करती है, तो छोटा सा बात थी लेकिन कई लोग उसमें उलझ गए, तो ये ध्यान में रखना है, ठीक है। बाकी तो इसको कोई दिक्कत नहीं है। क्या करेगा, कट ऑफ सनलाइट, सनलाइट को कट कर देता है, as reduce oxygen level, oxygen level भी उसमें क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, making it unfit for commercial use. सही है, देख लो इसमें ये लिखना तो लिख लो। सनलाइट को अंदर पानी में जाने नहीं देता, ऑक्सीजन की मात्रा कम कर देता है, वाटर बॉडी को चौक कर देता है, जलीय निकायों को क्या कर देता है, चौक कर देता है, चौक मतलब बंद कर देता है, ब्लॉकेज कर देता है उनमें, ठीक है। अब जब इनकी संख्या देखो, इसको हम किससे जोड़ सकते हैं, धीरे धीरे सुपोषण से जोड़ सकते हैं। इनकी संख्या बढ़ेगी तो वो मरेंगे, तो इनकी संख्या बढ़ेगी तो क्या होगी, उनकी डेथ भी तो होगी। जब डेथ अंदर होगी तो उनका डिकम्पोजिशन होगा, तो उसका ऑक्सीजन यूज होने लगेगा, है ना। इसको अगर मैं इस तरह से बनाऊं, अगर मान लो कि ये छोटी सी कोई लेक थी यूँ इस तरह की, और ये सरफेस पर वाटर था, और यहाँ पर आपकी कौन हो गई, जलकुंभी हो गई यूँ। इसको इस तरह से बनाता हूँ, ये काफी बड़ी सी होती है यूँ, पौधे की तरह दिखती है, छोटा सा होता है ग्रीन से कलर का। ये पूरे सरफेस को इसने ढक लिया, तो जो इसके अंदर यहाँ छोटे छोटे प्लांट होंगे उनको अब सनलाइट नहीं आएगी, तो ये मरने लगेंगे, इनकी डेथ हो जाएगी। प्लस ये भी तो कुछ डेथ होगी इनकी भी, तो ये डेथ होगी तो ये भी क्या करेंगे, नीचे जाएँगे। जब नीचे जाएँगे तो इनका अपघटन होगा, अपघटन में हम किसका यूज करते हैं, ऑक्सीजन का। तो ये बैक्टीरिया होते हैं, एरोबिक बैक्टीरिया, वो अपघटन में ऑक्सीजन का यूज करेंगे। ऑक्सीजन का यूज करेंगे तो इस जल में ऑक्सीजन की मात्रा, दूसरा ऑक्सीजन अंदर आनी चाहिए थी वो अब आएगी नहीं, तो ऑक्सीजन की मात्रा इसमें धीरे धीरे क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी। दूसरा ये मर मर के इसमें जब डेथ होगी इन सब की, तो ये अवसादों के रूप में यहाँ जमते चले जाएँगे। तो इसमें क्या होने लगेगा, एक तो ऑक्सीजन की कमी हो गई, ठीक है, अगर ठहरा हुआ जल हुआ तो बहुत ही इसमें बैड स्मेल हो जाएगी, पानी पीने के यूज में नहीं रहेगा, ठीक है। अगर इस तरह से पानी को रोक देंगे तो ब्लॉकेज हो जाएगा, पानी की स्पीड भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी।
तो बहुत सारे इसके क्या है, दुष्प्रभाव है। तो क्या हो जाएगा, ऑक्सीजन का लेवल कम हो जाएगा, सनलाइट नीचे जाना कम हो जाएगी, तो आपके कमर्शियल यूज की, फिशरी के लिए, ट्रांसपोर्टेशन के लिए, किसी भी यूज की नहीं रहेगी वो वाटर बॉडी। डन है। तो ये भी एक बहुत बड़ा थ्रेट है, ठीक है। इसके बाद लिखो, जो मैं बोल रहा हूं ये नाम भी इंपॉर्टेंट है, इनको लिखना, ठीक है। सबसे पहला लिखना पपाया मेलेबग, मैं स्पेलिंग लिखता हूं आप लिखना, papaya mealy, M E A L Y E, bug, papaya mealy bug. दूसरा होगा कॉटन, वही मेले फिर bug, Amazon, Amazon sailfin, sailfin sorry catfish, हो गया। African apple snail, African लिख लिया। फिर orange cap, orange cap coral, ठीक है। एक रहेगा यूकेलिप्टस। अब यूकेलिप्टस को लेकर क्या अलग अलग रिसर्च है, कुछ लोग इसको इन्वेजिव मानते हैं और कुछ लोग अब इसको इन्वेजिव नहीं मानते। कुछ रिसर्च में ये छप चुका है कि ये इन्वेजिव एलियन स्पीसीज नहीं है, ये जितना हम इसके बारे में दुष्प्रचार किया गया है उतना किसी के बारे में भी नहीं किया गया है कि ये बहुत ज्यादा जल को अवशोषित कर लेता है, आसपास किसी को होने नहीं देता, सब मिथ्या या भ्रामक प्रचार है। लेकिन अगर क्या हो, अब आपको किस पे जाना पड़ेगा, ऑप्शन पे जाना पड़ेगा। अगर कोई भी आपको ऑप्शन में नहीं मिल रहा तो किसको लगाओगे, यूकेलिप्टस को लगाओगे। लेकिन इन सब में से अगर कोई होगा तो आप बेहतर विकल्पों पर उन पे जाओगे, ठीक है। तो एक कौन सा हो गया, यूकेलिप्टस। डन है, लिख लोगे। तो ये सारे के सारे आपके किस में आएंगे, इन्वेजिव एलियन स्पीसीज में आएंगे, सही है। चलो, इन्वेजिव एलियन स्पीसीज भी हो गया, कीस्टोन भी हो गया, इंडिकेटर भी हो गया, और कौन सा रह गया अब आपका, डोमिनेंट स्पीसीज लिखो, प्रभावी प्रजाति।
क्या हुआ, टाइम हो गया? प्रभावी प्रजाति लिखो, बस पांच से पांच एक मिनट दो। प्रभावी प्रजाति, फिर कुछ कल लिखेंगे। प्रभावी प्रजातियां लिखना, वह प्रजाति जो समुदाय में, वह प्रजाति जो समुदाय में सर्वाधिक संख्या या जैव भार वाली होती है, सर्वाधिक संख्या एवं जैव भार वाली होती है, जैव भार वाली होती है तथा इसका समुदाय के अन्य जीवों पर प्रभावी नियंत्रण होता है। ठीक है, अब इंग्लिश में दो शब्द एक साथ नहीं यूज करते हैं, सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस और कंट्रोल। अब मैंने प्रभाव पहले ही बोल दिया तो अब प्रभाव प्रभाव तो दो बार नहीं बोल सकता, तो मैंने क्या बोल दिया, कंट्रोल होता है, इन्फ्लुएंस भी होता है कि जिसका क्या होता है, इसकी संख्या भी ज्यादा है। देखना इधर दोबारा देखो, ऐसी प्रजातियां जिनकी इकोसिस्टम में संख्या क्या है, ज्यादा है और उनका प्रभाव भी अन्य प्रजातियों पर क्या है, ज्यादा है। जैसे वृक्ष, ट्री, अगर आप क्या करोगे टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम में जाओगे, इक्वेटोरियल बायोम में जाओ, तो वहां पर सबसे ज्यादा किसका प्रभाव पड़ता है, वृक्षों का प्रभाव पड़ेगा, तो वो कैसी स्पीसीज हो गई, डोमिनेंट स्पीसीज हो गई। लेकिन कीस्टोन स्पीसीज इससे उल्टा है, प्रभाव इसका भी ज्यादा है, कीस्टोन स्पीसीज का भी ज्यादा है, दोनों का प्रभाव ज्यादा है, लेकिन कीस्टोन स्पीसीज की संख्या ज्यादा नहीं होती है। दोनों में फर्क क्या है, संख्या ज्यादा ना होना। कीस्टोन स्पीसीज की संख्या कम होती है लेकिन प्रभाव बहुत ज्यादा है, इसकी संख्या भी ज्यादा है और प्रभाव भी ज्यादा है। हाँ, जैसे फॉरेस्ट हो गया, जैसे फिश हो गया छोटी, इस तरह की जो है जिनकी संख्या भी ज्यादा है और उनका प्रभाव भी बहुत ज्यादा है। सही है, तो उसे क्या बोलेंगे हम, जैसे ग्रासलैंड में ग्रास संख्या भी ज्यादा है और उसका प्रभाव भी क्या है, ज्यादा। सवाना में क्या होगा, ग्रासलैंड, ठीक है। फॉरेस्ट इकोसिस्टम में कौन होगा, फॉरेस्ट, आया ना। तो ये सब क्या कहलाते हैं, ये डोमिनेंट स्पीसीज कहलाती हैं, जिनकी संख्या, संख्या ना हो तो किसको देखना पड़ता है, बायोमास को। किसको, दोनों में हो तो किसको ज्यादा देखना है, बायोमास को।
इसमें चिड़िया भी आती है।
अब डिपेंड करता है कि कौन सा इकोसिस्टम है, सही है, डिपेंड करता है कि कहां कौन से समुदाय की हम बात कर रहे हैं, तो उसकी भूमिका पर डिपेंड करेगा कि उसका कंट्रोल है या नहीं है। डन है। तो ये डोमिनेंट स्पीसीज है। कल मैं इसका चार्ट बना के बताऊंगा, दोनों का एक ग्राफ खींचूंगा जिसमें क्लियर क्लियर अलग हो जाएगा कि डोमिनेंट स्पीसीज क्या है और इको सॉरी कीस्टोन स्पीसीज क्या है, तो दोनों में उस ग्राफ से क्लियर हो जाएगा। डन है। उसको इस तरह से लगाएंगे, यहां पर यूं यूं लगा के यूं जाएगा, यहां पर लिख देंगे प्रभाव और यहां पर लिख देंगे क्या, संख्या। तो इस साइड में जो आएंगी वो होंगी कीस्टोन और इस साइड में जो आएंगी वो होंगी डोमिनेंट। देखो यहां पर इनकी संख्या ज्यादा है और प्रभाव भी क्या है, ज्यादा। यहां पर संख्या कम है लेकिन प्रभाव क्या है, ज्यादा। तो ये कीस्टोन हो जाएंगी और ये क्या हो जाएंगी, डोमिनेंट स्पीसीज। तो कल बताऊंगा इसको, कल ग्राफ खींचेंगे इसका, ठीक है। कोई दिक्कत, कल पढ़ के आना और फिर धीरे धीरे हम इनके क्वेश्चन भी प्रीवियस ईयर के साथ साथ देखते चलेंगे, ठीक है। कल हम पढ़ेंगे इसके बाद समुदायों की, समुदाय में आ जाएंगे कल। कुछ कुछ हमें पढ़नी है, R type strategy, K type strategy, तो जीव पॉपुलेशन ग्रोथ के लिए जो लेते हैं स्ट्रेटेजीज उनके बारे में बात करेंगे, ठीक है। फिर हम समुदाय में आ जाएंगे, विविधता कितने प्रकार की होती है, डिफरेंट डिफरेंट स्पीसीज का आपसी इंटरेक्शन क्या है। डन है। उसके बाद हम इकोसिस्टम में जाएंगे, इकोसिस्टम क्या है, इकोसिस्टम के टाइप क्या है, वहां पर food chain, food web, pyramids, ये सब देखेंगे। उसके बाद हम आएंगे बायोजियोकेमिकल साइकिल्स पे, सही है। निश का कंसेप्ट भी इसी के बीच में आ जाएगा, सक्सेशन अनुक्रमण भी आ जाएगा। डन है। तो ये अब वन बाय वन हम चलते चले जाएंगे, पहले बेसिक होता जाएगा और फिर आगे वाले जो टॉपिक हैं वो थोड़े टफ हो जाएंगे, ठीक है। तो चलो कल मिलते हैं।